What's up everyone, welcome back to the channel. तो गाइज अब हम शुरू करेंगे हमारे मैक्रो इकोनॉमिक डे को, और मैक्रो इकोनॉमिक डे में भी बहुत मेहनत करनी है। फिर आपका एग्जाम बस ऑलमोस्ट आ ही गया है। जितनी मेहनत आपने इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट में करी है, बस उतनी ही मेहनत आप लोग प्लीज मैक्रो इकोनॉमिक्स में करो। खूब अच्छे तरीके से एफर्ट लगा के, प्रैक्टिस लगा के आज का दिन करेंगे पूरा अच्छे से यूटिलाइज और अच्छे मार्क्स के लिए जाएंगे। तो आइए जल्दी से शुरू करते हैं हमारा रैपिड क्विक रिवीजन और पूरे मैक्रो इकोनॉमिक्स को रिवाइज करते हैं। चलिए जल्दी से let's begin. तो चलो यार शुरू करते हैं बेटा जी फटाफट हम लोग नेशनल इनकम के रिवीजन के साथ। और नेशनल इनकम में जो हमारे पास सबसे पहला चैप्टर आता है वो है सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम। ठीक है, सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम में सबसे पहला सवाल है कि मैक्रो इकोनॉमिक्स क्या होता है। तो मैक्रो इकोनॉमिक्स क्या है? Macro economics is that part of economic theory which studies the behaviour of aggregates. मतलब हम इस पूरी किताब में जो भी पढ़ेंगे, कुछ भी इंडिविजुअल एस्पेक्ट से नहीं पढ़ेंगे, सब एग्रीगेट्स के एस्पेक्ट से पढ़ने वाले हैं। जैसे पूरे नेशन का इनकम, पूरे नेशन का आउटपुट, टोटल हम लोग देखते हैं। सबसे पहले आता है sir circular flow of income क्या होता है। सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम का मतलब नाम में ही है कि जितनी भी हमारे देश में इनकम होती है वो सर्कुलेट करती रहती है एक गोल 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 मैनर में। इसका मतलब हम लोग, वैसे हमारे पास चार सेक्टर्स होते हैं इकोनॉमी में, household, firms, government, rest of the world, लेकिन हम लोग मान के चल रहे हैं कि टू सेक्टर इकोनॉमी है हमारे पास। ठीक है, ये इंडिविजुअल्स हैं यानी कि हाउस होल्ड्स हैं, और ये हमारे पास फर्म्स हैं जो कि प्रोडक्शन करेंगी। ठीक है, तो होता क्या है, सबसे पहले ये लोग अपने फैक्टर सर्विसेज देते हैं। सर फैक्टर सर्विसेज क्या है? लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर, ये यहां से सर्विसेज देंगे। सर्विसेज देंगे तो इधर फर्म प्रोडक्शन करना चालू करेगी। क्या शुरू होगा यहाँ पे? गुड्स और सर्विसेज का प्रोडक्शन होगा। ठीक है, गुड्स और सर्विसेज का जब प्रोडक्शन होगा तो इनको अपनी सर्विसेज के बदले में पेमेंट मिलती है, जिसको हम बोलते हैं फैक्टर पेमेंट। ठीक है, अब पेमेंट से ये लोग क्या करते हैं, खर्चा करते हैं। खर्चा करेंगे तो फिर फर्म के पास जाएंगे, इसको बोलते हैं कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, और यहां से इसके बदले में इनको मिलते हैं गुड्स और सर्विसेज। तो देखो बेसिकली यहाँ पे हुआ क्या, यहाँ पे पैसा भी और गुड्स और सर्विसेज भी ऐसे ही सर्कुलर फॉर्म में घूम रहा है। ठीक है, अब यहाँ पे बच्चों देखो, जब प्रोडक्शन शुरू हुआ था ना, जब यहाँ पे फर्म ने प्रोडक्शन शुरू किया था तो सर्विसेज तो इन्होंने अपनी दी थी, तो इनका यहाँ पे जनरेशन ऑफ इनकम चालू हो गया। यानी सर्कुलर फ्लो में हमें सबसे पहला जो फेज दिखता है वो दिखता है जनरेशन फेज। जनरेशन का मतलब कि इनका इनकम जनरेट होना शुरू हो गया। फिर इन्होंने क्या करा, इन्होंने इनको पे करा, पे किस लिए करा? इनकी सर्विसेज के लिए। तो उसको हम लोग क्या बोल देते हैं? डिस्ट्रीब्यूशन फेज, कि भैया इनकम जनरेट होना शुरू हुआ तो हमने इनमें डिस्ट्रीब्यूट भी करा। अब डिस्ट्रीब्यूशन के पास पैसा रखेंगे तो नहीं है, ये क्या करेंगे? वापस से फर्म को पे करेंगे, तो इसको क्या बोला जाता है? डिस्पोजिशन फेज। सर पे क्यों करते हैं? क्योंकि भैया एक्सपेंडिचर करते हैं ना गुड्स और सर्विसेज के ऊपर। तो सबसे पहला जनरेशन फेज होता है, ठीक है। दूसरा फेज हमारे पास डिस्ट्रीब्यूशन फेज होता है, डिस्ट्रीब्यूशन फेज को ही हम लोग इनकम फेज भी बोलते हैं। और तीसरा हमारे पास डिस्पोजिशन फेज होता है, जिसको हम एक्सपेंडिचर फेज भी बोलते हैं। और इसी पूरे गोल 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 घूमने को हम सर्कुलर फ्लो बोलते हैं। सर क्या है circular flow? It refers to the cycle of generation of income, यानी सबसे पहले इनकम जनरेट होगी प्रोडक्शन प्रोसेस में, फिर उसका डिस्ट्रीब्यूशन होगा amongst the factors of production, उसको डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन में, और फाइनली इसका फिर से सर्कुलेशन होगा हाउस होल्ड से फर्म्स में in the form of consumption expenditure, goods और सर्विसेज पे प्रोड्यूस्ड बाय देम। ठीक है, कितने फेस होंगे बच्चों? तीन फेस होंगे, generation phase, distribution phase, disposition phase. सही है। उसके बाद दो छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट आते हैं सर, फ्लो वेरिएबल किसको बोलेंगे, स्टॉक वेरिएबल किसको बोलेंगे। ये जानने से पहले ये जरूरी है कि वेरिएबल किसको बोलते हैं। तो देखो, कोई भी चीज जिसको आप मेजर कर सकते हो, जिसकी वैल्यू ऊपर नीचे होती रहती है, वो वेरिएबल है। आपकी हाइट, आपकी वेट, इकोनॉमिक्स में आप कुछ भी चीज देखते हो जो मेजर करी जा सकती है और ऊपर नीचे हो रही है, वो वेरिएबल है। अब फ्लो वेरिएबल किसको बोलेंगे? फ्लो वेरिएबल बेटा जी एक वो आइटम है जिसकी वैल्यू चेंज होगी या जिसको मेजर किया जाएगा over a period of time, यानी कि समय सीमा ली जाएगी यहां से यहां तक। जैसे प्रोडक्शन 2024 में, तो 2024 शुरू से 2024 एंड तक कितना प्रोडक्शन हुआ, टाइम आ गया बीच में, तो ये फ्लो है। और अगर कोई भी चीज एक पॉइंट ऑफ टाइम पे मेजर करी जाती है, एक जगह पे मेजर करी जाती है, जैसे मैं बोलूं कि आज आपके पॉकेट में अभी राइट now कितना पैसा है, तो वो एक स्टॉक वेरिएबल हो गया। ठीक है, तो फ्लो वेरिएबल क्या होता है? वो मेजर जो, वो वेरिएबल जो मेजर होगा over a period of time में, और स्टॉक क्या होगा जो मेजर होगा एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे। ठीक हो गया। तो फ्लो का आप लोग एग्जांपल्स अगर आपको लिखने हो तो आप इनकम लिख सकते हो, और स्टॉक का लिखना हो तो आप वेल्थ लिख सकते हो। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे इनकम देखो पूरे साल की होती है, वेल्थ एक पॉइंट ऑफ टाइम पे मेजर करते हैं। ऐसी प्रोडक्शन भी आप लोग फ्लो में लिख सकते हो, और बैंक बैलेंस एक पॉइंट ऑफ टाइम पे आप स्टॉक में लिख सकते हो। Then we have real flow, money flow. देखो इस सर्कुलर फ्लो में चार चीजें थी। सबसे पहले इन्होंने अपनी सर्विसेज दी, यहां से सर्विसेज गई सबसे पहले, तो सर्विसेज गई, इसके बदले में पेमेंट मिला, ये पैसा आया। फिर इन्होंने खर्च किया, ये फिर पैसा इधर गया, इन्होंने गुड्स और सर्विसेज दी। तो इस सर्कुलर फ्लो में दो चीजें फ्लो कर रही हैं, गुड्स और सर्विसेज और मनी, गुड्स और सर्विसेज और मनी। तो जहां पे भी पैसे का लेन देन होगा, पैसे का फ्लो होगा, उसको मनी फ्लो बोलते हैं बेटा। और जहां पे भी गुड्स और सर्विसेज का लेन देन होगा उसको हम लोग रियल फ्लो बोलते हैं। तो रियल फ्लो क्या है? Real flow refers to the flow of factor services from household to firm and corresponding flow of goods and services. Money flow क्या है? Money flow refers to the flow of factor payments. ठीक है, तो जहां पे भी पैसे का फ्लो होगा उसको मनी फ्लो बोलते हैं।
परफेक्ट हो गया बच्चों, डन सर। ये हमें मेनली चैप्टर नंबर वन में पूरा का पूरा रिवाइज करके रखना है। कुछ छोटी-छोटी चीजें मैं आपको और बता दूं, ठीक है, जैसे कि स्टॉक को हम लोग स्टेटिक बोलते हैं और फ्लो को हम लोग डायनामिक बोलते हैं, ठीक है। इसी तरीके से रियल फ्लो मनी फ्लो में इनके भी दूसरे नाम होते हैं। रियल फ्लो को हम लोग क्या बोलते हैं? फिजिकल फ्लो, और मनी फ्लो को हम लोग क्या बोलते हैं? नॉमिनल फ्लो। तो इस नाम से भी ये चीजें आ सकती हैं, इसलिए मैंने आपको यहाँ पे कवर कर दिया। ठीक हो गया बच्चों, डन सर। चलो देखो यहाँ पे आ गया रियल फ्लो को फिजिकल फ्लो, मनी फ्लो को नॉमिनल फ्लो। आओ जी अगले चैप्टर पे चलते हैं फटाफट से। नेक्स्ट चैप्टर में बाबू सबसे पहला जो टॉपिक आता है हमारे पास वो आता है कि सर डोमेस्टिक टेरिटरी किसको बोलते हैं। तो देखो अगर मैं एक लेमन लैंग्वेज की बात करूं तो लेमन लैंग्वेज में डोमेस्टिक टेरिटरी बोलते हैं एक ऐसा एरिया जिसके अंदर पीपल, मनी एंड एसेट्स या people, money and goods and services बहुत इजीली फ्लो कर सकती है विदाउट एनी रेस्ट्रिक्शन। तो क्या है हमारे पास domestic territory? The geographical territory administered by a government within which person, goods and capital circulate freely. ठीक हो गया, तो ये हमारे पास डोमेस्टिक टेरिटरी में आ जाता है। लेकिन जब हम इकोनॉमिक्स के रिस्पेक्ट में पढ़ते हैं बच्चों तो हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी में इसके साथ साथ कुछ चीजें और भी आती हैं। जैसे सबसे पहले आती हैं हमारी, आ, हमारे शिप्स, हमारे एयरक्राफ्ट्स, जो भी हमारे नॉर्मल रेजिडेंट्स के हैं, हमारे इंडियन रेजिडेंट्स के हैं, तो शिप्स हो गए, एयरक्राफ्ट्स हो गए, हमारी एम्बेसी हो गई, एम्बेसी, हमारे कॉन्सुलेट्स, हमारे फ्लोटिंग प्लेटफॉर्म्स, हमारे oil and natural gas rigs, ये सब बच्चों हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी में आ जाएगा। तो शिप्स और एयरक्राफ्ट हो गए, एम्बेसीज हो गए, कॉन्सुलेट्स हो गए, फ्लोटिंग प्लेटफॉर्म्स हो गए, ऑयल एंड नेचुरल गैस के रिग्स हो गए, ये सब हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट कहलाएँगे। ठीक है, नॉर्मल रेजिडेंट एक छोटा सा कॉन्सेप्ट आता है। नॉर्मल रेजिडेंट कौन होता है? एक ऐसा इंडिविजुअल जो हमारे देश में रह रहा है एक साल से ज्यादा के लिए और उसका सेंटर ऑफ इकोनॉमिक इंटरेस्ट यानी उसका खाना कमाना खर्चा भी हमारे देश से ही चलता है। An individual or an institution who ordinarily resides in a country for a period of more than one year and whose center of economic interest also lies in that country. Sir, factor income क्या होता है, ट्रांसफर इनकम क्या होता है? देखो factor income factors of production को मिलती है अपनी मेहनत करने के बदले में। अगर मैं बहुत मेहनत करके पढ़ा रहा हूं और मुझे फीस मिल रही है तो वो एक फैक्टर इनकम है। और मुझे किसी ने आते आते वैसे ही बीस रुपए दे दिए बिना कुछ करे कि बेटा लो बहुत अच्छा काम करते हो रखो बीस रुपए, तो यार अब वो मेरे लिए क्या हो गई, ट्रांसफर इनकम, बिना कुछ करे मिल गया, है ना। तो फैक्टर इनकम क्या होगा? Factor income is the income received by factors of production for rendering factor services in the process of production. Transfer income कौन सी होती है? Which is received without rendering any productive service in return. तो फैक्टर इनकम होती है बच्चों एक अर्निंग कॉन्सेप्ट और ट्रांसफर इनकम हमारे पास होता है रिसिप्ट कॉन्सेप्ट। ठीक है जी, परफेक्ट है। उसके बाद आता है बच्चों हमारे पास फाइनल गुड्स और इंटरमीडिएट गुड्स। तो सर क्या है हमारे पास फाइनल गुड्स, क्या है हमारे पास इंटरमीडिएट गुड्स? फाइनल गुड्स वो गुड्स हैं जो कि अल्टीमेट कंज्यूमर अपने पास खरीदेगा, या तो वो कंजम्पशन के लिए ले लेगा या फिर इन्वेस्टमेंट के लिए, यानी लंबे समय अपने पास रखेगा। तो फाइनल गुड से कोई फर्दर प्रोडक्शन नहीं होता, फाइनल गुड आपके पास आया और आप उसकी सर्विसेज डायरेक्टली कंज्यूम कर लोगे। ठीक है, इंटरमीडिएट गुड्स कौन से होते हैं? जो या तो आप रीसेल करोगे, दोबारा से बेचोगे, या फिर उससे आप फर्दर प्रोडक्शन करने वाले हो, कुछ ना कुछ आगे आप प्रोडक्शन करोगे, उससे कुछ शेप चेंज होगी उसकी, वो बेसिकली प्रोडक्शन बाउंड्री के अंदर अंदर होते हैं, उससे भी फर्दर प्रोडक्शन होती है, उनको हम इंटरमीडिएट गुड बोलते हैं। ठीक है, तो जो भी गुड्स एक साल के अंदर अंदर या तो रीसेल हो जाएंगे या फिर उनसे फर्दर प्रोडक्शन होगा, तो उसको हम क्या बोलते हैं? Intermediate good. अब देखो बच्चों, कोई भी गुड फाइनल या इंटरमीडिएट अपने नाम से नहीं होता, अपने यूज से होता है। जैसे फॉर एग्जांपल मिल्क परचेज करा एक कंज्यूमर ने, मैंने खरीदा और मैं घर ले आया, मैं कंज्यूमर हूं तो मेरे लिए वो फाइनल गुड है। वहीं पे वही मिल्क अगर खरीदा एक चाय वाले ने, ठीक है, या फिर एक मिल्क सेलर ने, तो वो तो उसको रीसेल करेंगे या फिर उससे फर्दर प्रोडक्शन करेंगे, तो इसीलिए वही मिल्क इंटरमीडिएट हो गया। तो आपको ये ध्यान रखना है कि अगर कोई भी कमोडिटी, कोई भी गुड एक साल के अंदर अंदर या तो रीसेल हो रहा है या उससे फर्दर प्रोडक्शन हो रहा है तो वो इंटरमीडिएट है। वहीं पे वही गुड्स और सर्विसेज या तो एक साल से ज्यादा आपके पास रखा हुआ है या आप एक फाइनल कस्टमर हो, आप ना तो उसको रीसेल करते हो और ना ही आप उससे फर्दर प्रोडक्शन करते हो, तो वो फाइनल गुड में आ जाएगा। ठीक है, इसके बाद बच्चों फाइनल गुड के ही दो पार्ट होते हैं, कंजम्पशन गुड और कैपिटल गुड। कंजम्पशन गुड इसीलिए कि जो डायरेक्टली कंज्यूमर्स ने बाय करे हैं तो वो कंजम्पशन गुड्स में आ जाएंगे। It refers to those goods which satisfy the wants of consumers. Consumer ने डायरेक्टली लिया तो कंजम्पशन गुड्स। और कैपिटल गुड्स क्या होते हैं? कैपिटल गुड्स हैं जो बेसिकली फर्म्स ने खरीदे हैं, फर्म्स के पास रखे हुए हैं, तो उसको हम लोग क्या बोल देते हैं? कैपिटल गुड्स। ठीक हो गया, डन है बच्चों। अब सपोज मैं आपको फॉर एग्जांपल इसका एग्जांपल भी दे देता हूं। Let suppose एक रेफ्रिजरेटर खरीदा है, रेफ्रिजरेटर खरीदा है, किसने खरीदा है? एक रेफ्रिजरेटर रीसेलर ने। वो रेफ्रिजरेटर बेचता है, ठीक है, तो वो एक साल के अंदर अंदर रेफ्रिजरेटर को बेच देगा। रीसेल के लिए खरीदा उसने, रीसेल के लिए खरीदा अगर उसने, तो वो बन गया इंटरमीडिएट। ओके, वहीं पे अगर वो रेफ्रिजरेटर किसी कंज्यूमर ने खरीदा, मैंने अपने घर ले जाने के लिए खरीदा, तो मेरे लिए हो गया वो फाइनल गुड। मेरे लिए क्या हो गया वो फाइनल गुड। अब फाइनल के अंदर मैं कौन हूं? मैं कंज्यूमर हूं या मैं एक फर्म हूं? मैं तो एक कंज्यूमर हूं। अगर मैं एक कंज्यूमर हूं तो मैं उसको कंज्यूम करूंगा, उसकी सर्विसेज घर ले जाऊंगा, तो मेरे लिए वो क्या बनेगा? Consumption good.
वहीं पे अगर मैं एक फर्म होता और मैंने रेफ्रिजरेटर खरीदा था बेचने के लिए, लेकिन एक साल से ज्यादा मेरे पास ही रहा, नहीं बिक पाया, क्लोजिंग स्टॉक बच गया रेफ्रिजरेटर का, तो एक साल से ज्यादा हो गया तो वो इंटरमीडिएट की कैटेगरी से तो बाहर फाइनल की कैटेगरी में गया। फाइनल की कैटेगरी में क्या बनेगा, वो कैपिटल गुड बन जाएगा। कैपिटल क्यों बन जाएगा? क्योंकि एक साल से ज्यादा मेरे पास रखा हुआ है। ठीक है, परफेक्ट है। ये मैंने बहुत डिटेल में, अ, जीएनजी सीरीज में ही पढ़ाया है, नॉर्मली भी पढ़ाया है, अगर कोई भी कंफ्यूजन हो तो वहां से जाके कवर कर लेना। इसके बाद आता है बच्चों ग्रॉस इन्वेस्टमेंट। ग्रॉस इन्वेस्टमेंट क्या होता है? टोटल इन्वेस्टमेंट कितनी हुई है एक साल में, उसको ग्रॉस इन्वेस्टमेंट बोलते हैं। डेप्रीसिएशन क्या होता है? जब किसी भी फिक्स एसेट का वैल्यू कम होता है नॉर्मल वियर एंड टीयर की वजह से, पैसेज ऑफ टाइम की वजह से, और एक्सपेक्टेड ऑब्सोलेसेंस, प्लीज ध्यान रखना बच्चों, एक्सपेक्टेड, इसके अंदर आपको क्वेश्चन में अगर एमसीक्यू में आया तो अनएक्सपेक्टेड ऑब्सोलेसेंस भी लिख के दे सकता है, तो आपको याद रखना है एक्सपेक्टेड ऑब्सोलेसेंस इसमें चलेगा। उसके बाद आता है बच्चों NIT, net indirect tax, it is the difference between IT and subsidies, ये पता होना चाहिए। NFIA, the difference between factor income from abroad and factor income paid to abroad. NFIA के कंपोनेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, compensation of employees, income from property and entrepreneurship and net retained earnings. उसके बाद कुछ ये दूसरे नाम है बच्चों, जैसे डोमेस्टिक टेरिटरी को इकोनॉमिक टेरिटरी बोलते हैं, फैक्टर इनकम को अर्न्ड इनकम बोलते हैं, ट्रांसफर इनकम को अनअर्न्ड इनकम बोलते हैं, इन्वेस्टमेंट को कैपिटल फॉर्मेशन बोलते हैं, डेप्रीसिएशन के कुछ दूसरे नाम हैं, और सब्सिडीज को क्या-क्या बोलते हैं, इकोनॉमिक असिस्टेंस या फिर फाइनेंशियल असिस्टेंस। चलो सर, इसके बाद बाबू चैप्टर नंबर थ्री में कुछ खास नहीं है, बस आपको आठ एग्रीगेट्स दिए हुए हैं। आठ एग्रीगेट सर कौन-कौन से होते हैं भाई? चार नेट वाले होते हैं, चार ग्रॉस वाले होते हैं। तो ग्रॉस वाले कौन से हैं? GDP at MP, GDP at FC, GNP at MP, GNP at FC. ऐसे ही NDP at MP, NDP at FC, NNP at MP, NNP at FC. Mainly इसके अंदर डोमेस्टिक इनकम याद रखना है आपको, एनडीपी एट एफसी, ये हमारे पास डोमेस्टिक इनकम होता है, नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, और नेशनल इनकम होता है NNP at FC, net national product at factor cost. ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो मेनली आठ एग्रीगेट्स हैं, इनके बारे में मैं आपको बस मेन मेन चीजें बता रहा हूं। जहां जहां पे मार्केट प्राइस है और फैक्टर कॉस्ट है, फर्क देख लो। मार्केट प्राइस में क्या लिखा होगा? मार्केट वैल्यू। फैक्टर कॉस्ट पे लिखा होगा मनी वैल्यू। मेन चीज समझो, देखो बाकी सब सेम जा रहा है। मार्केट प्राइस है तो मार्केट वैल्यू लिखा होगा, फैक्टर कॉस्ट लिखा होगा तो मनी वैल्यू लिखा होगा, ठीक है। अब देखो जी जी है तो यहाँ पे ग्रॉस ग्रॉस चलेगा, एन है तो यहाँ पे नेट चलेगा, ठीक है। बाकी सारी डेफिनेशन हमारे पास बिल्कुल सेम चलने वाली है। तो ये इनकी आठ डेफिनेशंस हैं जो आपको बस पता होनी चाहिए, that is it. Okay, चलो सर, उसके बाद बच्चों हमारे पास फोर्थ चैप्टर आता है नेशनल इनकम कैलकुलेट करने के कितने मेथड्स हैं। तो हम बोलेंगे सर नेशनल इनकम कैलकुलेट करने के तीन मेथड्स हैं, value added method, income method, expenditure method. तीनों के ही न्यूमेरिकल भी हमने करे हुए हैं और इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल मैं आपको शाम को एक बार फिर से करा भी दूंगा। उसके बाद सर वैल्यू एडेड मेथड कौन सा होता है, तो हम लोग देखो बड़े ध्यान से बोलेंगे कि सर वैल्यू एडेड मेथड वो मेथड है जिसके अंदर market value of all the final goods and services produced by each producing enterprise within the domestic territory of a country हम ले लेते हैं। इसके अंदर क्या-क्या चीजें होती हैं, वैल्यू एडेड मेथड से हमारे पास क्या आता है याद करो, जीवीए एट एमपी, और फॉर्मूला क्या है, value of output minus intermediate consumption. Sir value of output क्या है, it refers to the market value of goods and services produced during a period. कितने गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस हुए हैं। इंटरमीडिएट कंजम्पशन क्या होता है, the value of non factor inputs which are used in the production process. कितने, uh, रॉ मटेरियल बेसिकली यूज हुआ है इसको बनाने के लिए, तो उसको हम क्या बोल देते हैं, इंटरमीडिएट कंजम्पशन। डबल काउंटिंग एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है। सर डबल काउंटिंग होता क्या है, अगर कोई भी आइटम वैल्यू एडेड मेथड से नेशनल इनकम निकालते हुए दो बार काउंट हो गई तो उसको डबल काउंटिंग बोल देते हैं। It refers to the repeated inclusion of the same product at different stages. Double counting से कैसे बचना है याद करो फटाफट से, कैसे बचना था, या तो आप फाइनल आउटपुट मेथड यूज कर सकते हो और या फिर आप वैल्यू एडेड मेथड यूज कर सकते हो। तो डबल काउंटिंग से बचने का यही तरीका है। इनकम मेथड की बात करें बच्चों अगर, तो इनकम मेथड में हम नेशनल इनकम कैसे निकालते हैं, in terms of the payment made to the primary factors of production. कौन कौन से मेन कंपोनेंट्स हैं इनकम मेथड के, profit, rent and royalty, interest, mixed income, COE. Prime मैंने आपको याद कराया हुआ है, तो profit, rent and royalty, interest, mixed income, COE, ये इसके कंपोनेंट्स होते हैं। एक्सपेंडिचर मेथड की बच्चों अगर हम बात करें तो एक्सपेंडिचर मेथड में मैंने आपको जीजीएनपी याद कराया हुआ है, government final consumption expenditure, gross domestic capital formation, net exports और private final consumption expenditure. Net exports का फॉर्मूला बच्चों exports minus imports. Gross domestic capital formation में ध्यान रखना कभी-कभी gross domestic fixed capital formation दिया होता है, तो अगर फिक्स्ड वर्ड यूज होगा तो उसमें चेंज इन स्टॉक ऐड होगा। ओके, चलो इसके बाद आता है national income at current prices and national income at constant prices. तो national income at current prices क्या होता है बच्चों, जब भी हम लोग आज ही का प्राइस और आज ही की क्वांटिटी यूज करते हैं उसको national income at current prices बोलते हैं। कांस्टेंट प्राइस में आप क्या करते हो, क्वांटिटी आज की होती है लेकिन प्राइस बेस ईयर का होता है, राइट, ये आपको ध्यान रखना है। Okay, national income at constant price का एक फॉर्मूला भी दिया हुआ है, current price upon price index into hundred. Nominal GDP, real GDP. Nominal GDP किसको बोलते हैं, जब जीडीपी कैलकुलेट करते हैं करंट प्राइसेस पे। रियल जीडीपी किसको बोलते हैं, जब जीडीपी कैलकुलेट करते हैं कांस्टेंट प्राइसेस पे, यानी बेस ईयर के प्राइस पे। ठीक है, कौन सा बेटर है, रियल जीडीपी एक बेटर इंडेक्स है बच्चों। फॉर्मूला क्या है देखो, real GDP is equal to nominal upon price index into hundred, या फिर हम इसको ऐसे भी याद रख सकते हैं, Price index is equal to nominal upon real into hundred. अगर एग्जामिनेशन में भूल जाओ तो एबीसीडी तो याद रहती है, पहले अल्फाबेटिकली एन आएगा या आर आएगा, एन पहले आएगा ना तो एन ऊपर आर नीचे, सिंपल, ठीक है। जीडीपी डिफ्लेटर क्या है बच्चों? प्राइस इंडेक्स को ही बोल देते हैं हम। It measures the average level of price of all the goods and services that makes up GDP. Uh, nominal upon real into 100. ये नेशनल नहीं है, नॉमिनल है। Nominal upon real into 100. चलो भाई, जीडीपी एंड वेलफेयर में बच्चों हम ये देखते हैं कि जीडीपी को, अगर किसी देश का जीडीपी अच्छा है तो वेलफेयर भी हो रहा होगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो जीडीपी हर बार एक सेटिस्फैक्टरी मेजर नहीं होता वेलफेयर का। आपको क्या-क्या चेक कर लेना चाहिए? डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ जीडीपी चेक कर लो, क्या जीडीपी प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूटेड है, चेंज इन प्राइसेस देख लो, क्या जीडीपी कहीं प्राइसेस की वजह से तो नहीं बढ़ रहा, नॉन मॉनेटरी एक्सचेंज देख लो, बहुत सारे ऐसे एक्सचेंज होते हैं जो मनी की टर्म्स में मेजर ही नहीं होते लेकिन हमारे वेलफेयर के लिए बहुत अच्छे होते हैं, तो चेक कर लो क्या वो सारी चीजें हमने कंसिडर करी हैं। एक्सटर्नैलिटीज वेरी इंपॉर्टेंट, साउदर्न इंडिया सवाल, किसी भी एक्टिविटी के पॉजिटिव या नेगेटिव इंपैक्ट्स, पॉजिटिव हुआ तो उसने हमारे लिए बहुत अच्छा किया लेकिन वो भी हमने कंसिडर नहीं किया, नेगेटिव हुआ तो हमारे लिए नुकसान की चीज़ है लेकिन हमने वो भी कंसिडर नहीं किया, तो वो भी देखना चाहिए। पॉपुलेशन ग्रोथ, अगर जीडीपी के साथ साथ जनसंख्या भी बढ़ती जा रही है तो उस जीडीपी का हमें कोई खास फायदा नहीं होगा। इसके साथ कॉम्पोजिशन ऑफ जीडीपी चेक करो कि जो जीडीपी बढ़ा है उसका क्या कॉम्पोजिशन है, किस वजह से बढ़ा है। तो इसीलिए हम लोग जीडीपी को हमेशा वेलफेयर ही होगा ये नहीं कह सकते। ये कुछ दूसरे नाम है बेटा, इसका आप एक एक बार रीडिंग लगा लेना, स्क्रीनशॉट ले लो, ये आपको पता होना चाहिए। ओके चलो भाई, लो जी, ऑपरेटिंग सरप्लस को income from property and entrepreneurship भी बोलते हैं, है ना, इसका भी स्क्रीनशॉट लेके रखना। आइए जी, अब चलते हैं बच्चों हम लोग मनी एंड बैंकिंग की तरफ। मनी एंड बैंकिंग में सबसे पहला टॉपिक जो आता है वो आता है बार्टर एक्सचेंज। किसको बोलते हैं? चलो बता दो भाई, जब गुड्स के बदले में गुड्स, सर्विसेज के बदले में सर्विसेज या पैसा नहीं होता था तो बार्टर चलता था। बार्टर के क्या-क्या लिमिटेशंस होते थे? Lack of double coincidence of want, syllabus में नहीं है लेकिन फिर भी समझ लो। Lack of double coincidence of wants का मतलब कि मेरे पास आपको जो प्रोडक्ट चाहिए वो है, लेकिन आपके पास वो प्रोडक्ट नहीं है जो मुझे चाहिए, तो बार्टर तो नहीं हो पाएगा ना, तो डबल कोइंसिडेंस नहीं हुआ। Lack of common measure of value, हम मेजर नहीं कर सकते थे किस कमोडिटी के बदले में क्या देना है, कितना देना है, वो बड़ी दिक्कत थी। Lack of standard for deferred payments, deferred payments का मतलब कि आज अगर कोई डीलिंग हुई है और मुझे आज से छह महीने बाद आपकी कमोडिटी वापस करनी है, तो आज जिस कंडीशन मिली छह महीने बाद उस कंडीशन में तो दे ही नहीं पाऊंगा क्योंकि खराब हो जाएगा, गुड्स और सर्विसेज है, पैसा तो छह महीने बाद भी दिया जाता है, तो डेफर्ड पेमेंट आज हो जाते हैं क्योंकि पैसा है, गुड्स में नहीं हो पाता था। Lack of store of value, आप स्टोरेज नहीं कर सकते, कमोडिटी खराब हो जाती है, पैसा तो हम लोग स्टोर कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद बच्चों इन सभी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए मनी आया। तो मनी क्या है? Money is anything which is generally accepted as a medium of exchange. Money एक माध्यम है, हर चीज बदली जा सकती है मनी के बदले में।
मेजर ऑफ वैल्यू, आप मनी की टर्म्स में हर चीज को मेजर कर सकते हो कि भैया मेरा एक घंटा कितने का, आपका एक घंटा कितने का, किसी और इंडिविजुअल का एक घंटा कितने का अगर वो सर्विस प्रोवाइडर है। कोई भी गुड्स है तो ये, ये हुडी कितने की है, ये कैप कितने की है, आलू टमाटर कितने के हैं, फोन कितने का है, हर चीज की वैल्यू मेजर कर सकते हो ना। तो measure of value. Store of value, आप मनी को स्टोर भी कर सकते हो। स्टैंडर्ड ऑफ डेफर्ड पेमेंट्स, आप फ्यूचर ट्रांजैक्शंस भी मनी की टर्म्स में कर सकते हो, जैसे लोन वगैरह का लेन देन भी हो सकता है। तो मनी के क्या क्या फंक्शंस है? मीडियम ऑफ एक्सचेंज, माध्यम है। मेजर ऑफ वैल्यू, मनी की टर्म्स में आप चीजें मेजर कर सकते हो। Store of value and standard of deferred payment, ये आपको पता होना चाहिए। इसके बाद बच्चों एक छोटा सा कॉन्सेप्ट आता है मनी सप्लाई। मनी सप्लाई क्या है? टोटल कितना वॉल्यूम ऑफ मनी आपके पास है एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे। The total volume of money held by public at a particular point of time, उसको मनी सप्लाई बोलते हैं। मनी सप्लाई के कितने मेजर्स हैं? अच्छा एक बात और ध्यान रखना, at a particular point of time है तो स्टॉक कॉन्सेप्ट है। उसके बाद मनी सप्लाई के कितने मेजर्स हैं तो हम बोलेंगे sir M one, M two, M three, M four. आपके सिलेबस में मेनली एम वन आपको पता होना चाहिए। तो एम वन में क्या क्या आता है? Currency and coins with public, demand deposit of commercial banks, other deposits with RBI. बाकी की भी एक एक बार रीडिंग रीडिंग जरूर लगा लेना, ठीक है। इसके बाद आता है बच्चों हमारे पास बैंकिंग। बैंकिंग में हम लोग क्या देखते हैं? कमर्शियल बैंक क्या है? कमर्शियल बैंक बच्चों वो इंस्टीट्यूशंस हैं जिनके साथ हम लोग डील करते हैं, ठीक है ना, हम लोग डील करते हैं, पब्लिक डील करती है। तो commercial bank is an institution which perform the functions of accepting deposits, granting loans and making investments with the aim of earning profits. इसका मतलब ये है कि एक ऐसा इंस्टीट्यूशन जहां पे जाके आप अपना पैसा जमा कर सकते हो, जहां से आप लोन ले सकते हो और ये आपके पैसे को इन्वेस्ट करेगा, मकसद इसका पैसा कमाना ही है। कोई भी बैंक बनने के लिए क्या इसेंशियल कंडीशन है? भैया आप एक्सेप्ट करो डिपॉजिट्स और आप लोन प्रोवाइड करो लोगों को। इसके बाद बेटा मनी क्रिएशन होता है। मनी क्रिएशन को हम लोग मनी मल्टीप्लायर भी बोलते हैं। ये कॉन्सेप्ट आपको ये बताता है कि एक कमर्शियल बैंक इनिशियल डिपॉजिट से कितना गुना फाइनल डिपॉजिट बना लेता है, तो उसको हम मनी क्रिएशन या मनी मल्टीप्लायर बोलते हैं। मनी मल्टीप्लायर का एक फॉर्मूला होता है बच्चों, ये आपको ध्यान रखना है, one upon L R R. तो एल आर आर के बेसिस पे बेसिकली मनी क्रिएशन होता है। तो commercial banks are able to create credit which is many times more than the deposits received by banks. इसका फॉर्मूला याद रखेंगे one upon L R R, ठीक है। इसके बाद बच्चों सेंट्रल बैंक आ गया। सर सेंट्रल बैंक क्या है? सेंट्रल बैंक एक एपेक्स बॉडी है। एपेक्स का मतलब सबसे सुप्रीम बॉडी है, which control, which operate, which regulate, which direct पूरा का पूरा बैंकिंग और monetary structure of the country. अब सेंट्रल बैंक के फंक्शंस में क्या क्या आता है? करेंसी अथॉरिटी, जितनी भी करेंसी है एक्सेप्ट किसको छोड़ के, एक रुपए का नोट और सभी सिक्के, ठीक है, एक रुपए का नोट और सभी कॉइन्स वो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस इशू करती है, बाकी सारी करेंसी सेंट्रल बैंक इशू करता है, इसीलिए इसको बैंक ऑफ इशू भी बोलते हैं। बैंकर टू द गवर्नमेंट, सरकार के लिए बैंकर, एजेंट, सुपरवाइजर सब यही है। तीसरा बैंकर्स बैंक, सभी बैंक्स का बैंक यही है। चौथा controller of money supply, money supply को कंट्रोल भी यही करता है। अब मनी सप्लाई को कंट्रोल करने के लिए इसके पास बहुत सारे तरीके हैं, जैसे सबसे पहले है मनी सप्लाई कंट्रोल करने के लिए रेपो रेट, शॉर्ट टर्म जो rate of interest RBI charge करता है कमर्शियल बैंक से, उसको रेपो रेट बोलते हैं। Bank rate, long term loan अगर कोई कमर्शियल बैंक लेगा। Reverse repo rate, reverse repo rate होता है कि अगर कोई कमर्शियल बैंक अपना पैसा जमा करता है आरबीआई के पास तो उसके बदले में वो जो इंटरेस्ट देते हैं उसको रिवर्स रेपो रेट बोलते हैं। Reverse repo rate. Open market operations, open market operations होता है बच्चों गवर्नमेंट सिक्योरिटीज का बाय और सेल करना आरबीआई के द्वारा। अगर मनी सप्लाई को कंट्रोल करना है तो आरबीआई सेल करता है सिक्योरिटी, सेल करेगा तो पैसा आरबीआई के पास आ जाएगा, ठीक है ना। मनी सप्लाई कंट्रोल करने के लिए रेपो रेट भी बढ़ाया जाता है, बैंक रेट भी बढ़ाया जाता है, रिवर्स रेपो रेट भी बढ़ाया जाता है। ओपन मार्केट ऑपरेशंस में सिक्योरिटीज को सेल किया जाता है और एलआरआर भी बढ़ा दिया जाता है। एलआरआर के दो पार्ट्स होते हैं बच्चों, सीआरआर और एसएलआर। याद करो सीआरआर क्या होता है, कैश रिजर्व रेशो। एसएलआर क्या होता है, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशो। सीआरआर वो परसेंटेज है जो बैंक्स को सेंट्रल बैंक के पास रखना होता है अपने डिपॉजिट का, और एसएलआर वो वो परसेंटेज है जो अपने पास रखना होता है, खुद के पास रखना होता है डिपॉजिट का, ठीक है। सपोज सौ रुपए का डिपॉजिट आया, दस दस परसेंट इनका रेट चल रहा है, तो सौ का दस रुपए सीआरआर रहेगा तो सेंट्रल बैंक के पास जमा करने पड़ेंगे, सौ के दस अपने पास रखने पड़ेंगे तो अस्सी बचे बाकी, उसको लोन बांट सकते हो आप। ओके, ये भी बढ़ा देना होता है जब भी मनी सप्लाई कंट्रोल करना होता है। ठीक हो गया बच्चों, ये सारे के सारे क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट्स थे। क्वालिटेटिव में ऐसे ही हमारे पास मॉरल सुएशन आता है। मॉरल सुएशन का मतलब क्या है, ये आरबीआई की पॉलिसी है कि भैया आपको प्यार से भी हमारी बात माननी पड़ेगी, नहीं तो हम जबरदस्ती भी करवा सकते हैं। तो आरबीआई की पॉलिसीज माननी ही पड़ेगी कमर्शियल बैंक को। तो मॉरल सुएशन में बहुत सीधा होता है, आरबीआई मना कर देता है कि लोन नहीं देना, ठीक है, मॉरल सुएशन हो गया। उसके बाद आपके पास सेलेक्टिव क्रेडिट कंट्रोल आता है। सेलेक्टिव क्रेडिट कंट्रोल क्या होता है कि भैया सारे सेक्टर्स का बंद ना करके कुछ सेक्टर्स का पैसा कम कर देंगे तो क्रेडिट राशनिंग एक स्कीम है वो चल जाती है इसके अंदर कि बहुत सोच समझ के पैसा देंगे, नहीं तो नहीं देंगे। और लास्ट आता है हमारे पास मार्जिन रिक्वायरमेंट्स। इसके अंदर मार्जिन रिक्वायरमेंट क्या होता है बच्चों, margin is the difference between amount of loan and the security. For example मैं बैंक से लोन लेने के लिए गया एक करोड़ का, बैंक ने सिक्योरिटी मांगी एक करोड़ पचास लाख की, तो वो जो पचास का डिफरेंस है ना वही मार्जिन है। अगर आपको मनी सप्लाई कंट्रोल करना है तो मार्जिन बढ़ा दिया जाता है, इसको काफी ज्यादा एक्सटेंड कर देते हैं ताकि आसान ना हो लोन लेना, ठीक है जी। देन हमारे पास इनके कुछ अलग अलग नाम हैं, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आपको याद रहे। रेपो रेट को रिपर्चेज रेट बोलते हैं, बैंक रेट को डिस्काउंट रेट बोलते हैं, एलआरआर को वेरिएबल रिजर्व रेशो भी बोलते हैं।
इसके बाद आ रहा है बच्चों हमारे पास एडी एंड एएस। तो एडी क्या होता है? AD is the aggregate expenditure. एक इकोनॉमी में सारे सेक्टर मिलके कितना खर्चा करना चाहते हैं उसको एडी बोलते हैं। AD refers to the total value of final goods and services which all the sectors of the economy are planning to buy at a given level of income during a period of one accounting year. AD के क्या क्या कंपोनेंट्स होते हैं बच्चों? चार कंपोनेंट्स होते हैं। चार कंपोनेंट्स कौन कौन से हैं हमारे पास? C plus I plus G plus X minus M. C क्या है सर? सी है बच्चों private consumption expenditure, private individuals का। आई क्या है? इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर जो फर्म्स कर रही हैं। जी क्या है? सरकार का खर्चा, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर। नेट एक्सपोर्ट्स क्या है? X minus M. लेकिन जब हम ये चैप्टर पढ़ते हैं तो हम टू सेक्टर मॉडल पढ़ते हैं, तो हम क्या मान के चलेंगे? AD is equal to C plus I. लेकिन अगर एग्जाम में कंपोनेंट्स आएंगे तो चारों लिख के आओगे, ठीक है। एएस क्या होता है बच्चों? एएस होता है ओवरऑल एग्रीगेट इनकम इकोनॉमी में कितनी हुई है सबको। It refers to the money value of final goods and services that all the producers are willing to supply in an economy in a given time period, ठीक है। उसके बाद बच्चों हमारे पास आता है कंजम्पशन फंक्शन। उससे पहले मैं आप लोगों को एक बार एडी और एएस का कर्व दिखा दूं, ठीक है। एडी और एएस के अगर हम कर्व की बात करते हैं तो एडी का कर्व कैसा होता है सर, एएस का कर्व कैसा होता है? तो देखो बच्चों एडी के कर्व में, एडी में दो कंपोनेंट्स हैं, सी प्लस आई। आई को हम ऑटोनॉमस मानते हैं तो आई ऐसे रहता है बिल्कुल फिक्स्ड, सही है। और कंजम्पशन जो है हमारे पास इस तरीके से होता है, ये सी है। जीरो लेवल ऑफ इनकम पे भी कुछ ना कुछ कंजम्पशन होता है जिसको हम ऑटोनॉमस कंजम्पशन बोलते हैं, ओके। इन दोनों को जोड़ दो तो एडी का कर्व बन जाता है इस तरीके से। यहाँ पे ये एडी बन गया सी प्लस आई। तो this is how AD curves looks, ठीक है। इसके बाद एएस का कर्व अगर मैं बात करूं तो एएस का कर्व क्या होता है, देखो एएस का कर्व सीधा सीधा 45 डिग्री की लाइन होती है ऐसा। तो एएस का कर्व अगर आपको बनाना हो तो सीधा 45 डिग्री की लाइन बनानी है, क्योंकि इनकम is either consumed और सेव्ड। एएस होता है सी प्लस एस, एडी होता है सी प्लस आई। तो ये इस तरीके से आप लोग एडी और एएस के कर्व्स बना सकते हो। ठीक हो गया बच्चों। सर अगर हमें इसको प्लॉट करना हो तो टेबल भी चाहिए क्या? टेबल भी आप इसको चैप्टर में एक ही याद रख सकते हो, 0, 100, 200, 300, 400, 500, 600, ठीक है। जीरो लेवल ऑफ इनकम पे भी कुछ ना कुछ कंजम्पशन जरूर होगा, क्योंकि इंसान मर नहीं सकता, उसको ऑटोनॉमस कंजम्पशन बोलते हैं। पहला 40, फिर 80 80 से बढ़ा लेना, 120, 200, 280, 360, 440, 520, ये हमारे पास कंजम्पशन हो गया, ठीक है। इनकम में से कंजम्पशन हटाएं तो सेविंग्स आ जाता है बच्चों। सेविंग्स निकाल लो, minus forty, minus twenty, zero, twenty, forty, sixty, eighty. उसके बाद हमारे पास आई आ जाता है। आई आपको ऑटोनॉमस लेना है, फिक्स लेना है, तो आप 20 20 इन्वेस्टमेंट ले सकते हो।
इनकम कितनी ही ऊपर नीचे होती रहे, इन्वेस्टमेंट सेम ही रहने वाली है, ठीक है। एडी निकालना है तो सी प्लस आई कर लो, एएस निकालना है तो सी प्लस एस कर लो, C plus I C plus S. तो सी प्लस एस हमारे पास हो जाएगा, देखो zero, hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred, six hundred. यहाँ से आपको समझ में आएगा कि इनकम और एएस एक ही बात है। तो Y is equal to A S is equal to C plus S होता है। A D C plus I कर लो, चालीस प्लस बीस साठ, एक सौ चालीस, दो सौ बीस, तीन सौ, तीन सौ अस्सी, चार सौ साठ, पाँच सौ चालीस। ये आपका बच्चों ए डी आ गया, ठीक हो गया। तो ये टेबल आप पूरे चैप्टर में बना के आ सकते हो, याद रख सकते हो, इसको आप याद रखना, ठीक है जी। तो ये एडी आ गया, ये इसके कर्व्स आ गए, देखो एडी और एएस के कर्व्स इस तरीके के होते हैं। ओके, एएस का कर्व एग्जैक्टली 45 डिग्री लाइन होता है, यानी जितना एरिया उधर इतना इधर। क्यों सर? क्योंकि देखो याद करो इनकम बराबर एएस अभी आपने देखा, तो इधर इनकम है इधर एएस है, दोनों बराबर ही हैं, तो बराबर बराबर एरिया होना चाहिए ना, तो 45 डिग्री इधर 45 इधर। ओके चलो सर, ये भी हमने रिवाइज कर लिया। एडी आपने देख लिया, एएस आपने देख लिया, अब आ जाता है consumption function. Sir consumption function किसको बोलते हैं? तो कंजम्पशन फंक्शन होता है बच्चों की आपकी कितनी एबिलिटी है खर्चा करने की। तो consumption function refers to the functional relationship between consumption and national income. लिखा कैसे जाता है ये, ठीक है, ये ऐसे लिखते हैं हम लोग, कंजम्पशन का क्या रिश्ता है इनकम के साथ, उसको हम कंजम्पशन फंक्शन बोलते हैं। ब्रेक इवन पॉइंट किसको बोलते हैं बच्चों? ब्रेक इवन पॉइंट एक ऐसा सिचुएशन होता है जहां पे कंजम्पशन इनकम के बराबर होता है, इनकम बराबर कंजम्पशन होता है, या फिर जहां पे सेविंग जीरो होती है। तो अगर ब्रेक इवन पॉइंट मुझे दिखाना है, अगर मुझे ब्रेक इवन पॉइंट दिखाना है तो ब्रेक इवन पॉइंट होता है जहां पे इनकम बराबर कंजम्पशन है। देखो ये 200, ये इनकम बराबर कंजम्पशन है, यहाँ पे सेविंग जीरो है। तो जब मैं इसको प्लॉट करूंगा तो मैं बोलूंगा सर ये हमारी इनकम है, ये हमारा कंजम्पशन है, तो जहां पे ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं यहाँ पे, this point is break even point, इसको ध्यान रखना। ब्रेक इवन पॉइंट से पहले चेक करो कंजम्पशन ज्यादा है तो इस वाले एरिया को डिससेविंग्स बोलते हैं। इसके बाद देखो इनकम ज्यादा है तो इस वाले एरिया को सेविंग्स बोलते हैं। तो ब्रेक इवन पॉइंट से पहले बच्चों डिससेविंग आता है, ब्रेक इवन पॉइंट के बाद सेविंग्स आता है। ये आपको पूरा का पूरा अच्छे से रिवाइज होना चाहिए। डन सर, ये भी रिवाइज हो गया। कितने प्रकार का प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम होता है? दो प्रकार का, ए पी सी।
एमपीसी। तो एपीसी क्या होता है? इनकम कितनी होगी उससे कंजम्पशन कितना है। सपोज 100 की इनकम है, 60 का कंजम्पशन है, तो 0.60 आ गया। 100 की इनकम है, 80 रुपए का कंजम्पशन है, तो 0.80 आ गया, ठीक है। ये एक से बड़ा भी हो सकता है, क्योंकि कई बार ऐसा भी तो होता है कि 100 की इनकम है, 120 का खर्चा है, है ना, तो ये 1 से ऊपर भी जा सकता है। ओके, एमपीसी क्या होता है? एमपीसी होता है बच्चों हमारे पास कि इनकम चेंज हुई तो उससे कंजम्पशन कितना चेंज हुआ। चेंज शब्द ध्यान रखना, ये हमेशा 0 से 1 के बीच में ही घूमेगा, ये ना 0 से नीचे जाएगा और ना ये 1 से कभी ऊपर जाएगा, ठीक है। तो इनकम का कंजम्पशन के साथ कैसा रिश्ता है उसको एपीसी बोलते हैं। अब इनकम का सेविंग के साथ कैसा रिश्ता है, the functional relationship between savings, saving का क्या रिश्ता है इनकम के साथ, इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, सेविंग फंक्शन बोल देते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर भी हमें ब्रेक इवन पॉइंट दिखाना होता है। ब्रेक इवन पॉइंट इसमें कहां पे दिखाते हैं, जहां पे सेविंग जीरो होती है। ओके, कितने प्रकार की प्रोपेंसिटीज हैं, एपीएस और एमपीएस। एपीएस होता है इनकम में से कितना सेव करा वो एपीएस है। सपोज 100 की इनकम पे 20 रुपए सेव किए तो 0.20 आ जाएगा। एमपीएस क्या होता है कि इनकम चेंज होने की वजह से सेविंग में कितना चेंज आया, उसको हम एमपीएस बोल देते हैं। Okay done sir. Sir investment क्या है? इन्वेस्टमेंट होता है बच्चों आप कितना खर्चा कर रहे हो नए एसेट्स बनाने पे, उसको इन्वेस्टमेंट बोलते हैं। कितने तरीके की इन्वेस्टमेंट होती है, इंड्यूस और ऑटोनॉमस। ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट वो है जिसमें हम प्रॉफिट मोटिव की बात ही नहीं कर रहे होते, फिक्स रहता है, कोई फर्क ही नहीं पड़ता, इनकम कम ज्यादा हो रही है तो होती रहे, इन्वेस्टमेंट सेम रहेगी, उसको ऑटोनॉमस बोलते हैं। इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट वो होती है बच्चों जो प्रॉफिट के लिए करी जाती है, नॉर्मली प्राइवेट सेक्टर करता है। अगर ज्यादा इनकम होगी तो ज्यादा इन्वेस्टमेंट, कम होगी तो कम इन्वेस्टमेंट, उसको हम इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट बोल देते हैं। इसके बाद आता है एक्स एंट और एक्स पोस्ट। एक्स एंट का मतलब है बच्चों प्लान्ड, एक्स पोस्ट का मतलब है एक्चुअल। तो एक्स एंट सेविंग का मतलब कि आपने कितनी सेविंग प्लान करी है, एक्स एंट इन्वेस्टमेंट का मतलब कि आपने कितनी इन्वेस्टमेंट प्लान करी है, एक्स पोस्ट सेविंग का मतलब कितनी एक्चुअल सेविंग हुई, एक्स पोस्ट इन्वेस्टमेंट का मतलब कितना एक्चुअल इन्वेस्टमेंट हुआ। फुल एम्प्लॉयमेंट किसको बोलते हैं बच्चों? फुल एम्प्लॉयमेंट एक ऐसी सिचुएशन को बोलते हैं जहां पे जितने भी लोग विलिंग भी हैं और एबल भी हैं काम करने के लिए, उनको काम मिल रहा है, उसको हम फुल एम्प्लॉयमेंट बोलते हैं। इनवॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट क्या होता है? इनवॉलेंट्री होता है मैं काम करना चाहता हूं लेकिन मुझे काम नहीं मिल रहा। It refers to a situation in which all those people who are willing and able to work at existing wage rate but are not getting any work. ठीक है, इसके बाद बच्चों मैं आपको, अ, अगले चैप्टर पे जाने से पहले कुछ चीजें और बता दूं। ठीक है, कुछ चीजें और हैं बच्चों, वो क्या है देखो, अ, यहां पे आप लोग लिख सकते हो A P C, A P S, M P C, M P S क्या नेगेटिव हो सकता है, क्या वन हो सकता है, क्या जीरो हो सकता है, क्या मोर देन वन हो सकता है? ठीक है, तो देखो एपीसी है C upon Y, APS है S upon Y, MPC है delta C upon delta Y, MPS है delta S upon delta Y. तो देखो क्या एपीसी नेगेटिव हो सकता है? तो हम बोलेंगे नहीं, एपीसी नेगेटिव नहीं होता क्योंकि कंजम्पशन कभी नेगेटिव नहीं होता। ठीक है, क्या एपीसी वन हो सकता है? तो हम बोलेंगे यस, ब्रेक इवन पॉइंट पे, ब्रेक इवन पॉइंट पे इनकम बराबर कंजम्पशन होता है ना, इनकम बराबर कंजम्पशन होगा तो हो जाएगा। क्या एपीसी जीरो हो सकता है? नहीं, कभी जीरो नहीं होगा क्योंकि कुछ ना कुछ कंजम्पशन तो रहेगा ना। उसके बाद क्या एपीसी मोर देन वन हो सकता है? Yes, APC more than one भी हो सकता है डिस सेविंग्स में या फिर बिफोर ब्रेक इवन पॉइंट में। तो बच्चों ये कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशंस हैं, ये आपको पता होनी चाहिए। एपीएस क्या नेगेटिव हो सकता है? एपीएस यस, क्योंकि सेविंग्स नेगेटिव से ही शुरू होती हैं, जीरो लेवल ऑफ इनकम पे नेगेटिव सेविंग होती है ना, ये हो सकता है। क्या एपीएस वन हो सकता है कि जितना इनकम करा सारा का सारा सेव कर लिया? नहीं, नहीं हो सकता। क्या एपीएस जीरो हो सकता है? यस, जब सेविंग जीरो हो ब्रेक इवन पॉइंट पे। क्या एपीएस मोर देन वन हो सकता है? इनकम से ज्यादा सेविंग तो कर ही नहीं सकते। The answer will be no, नहीं होगा। ठीक है जी, परफेक्ट है, ओके परफेक्ट है जी। अच्छा, एमपीसी की बात कर लो, क्या एमपीसी नेगेटिव होगा? नहीं। क्या एमपीएस नेगेटिव होगा? नहीं। क्या एमपीएस एमपीसी वन हो सकता है? यस। क्या एमपीएस वन हो सकता है? यस। क्या जीरो हो सकता है? Yes, yes. More than one? No, no, क्योंकि ये दोनों हमेशा जीरो से वन के बीच में ही घूमते हैं। एमपीसी और एमपीएस बच्चों हमेशा जीरो और वन के बीच में घूमते हैं। MPC plus MPS is equal to one होता है, APC plus APS is equal to one होता है। ठीक है, तो एक अब देखो, एक तो ये इसका स्क्रीनशॉट ले लो बच्चों, ये तुम लोग को अच्छे से आना चाहिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, पता होना चाहिए तुम्हें। अब फॉर्मूलाज देख लो, मैंने तुम्हें कौन कौन से बता दिए। AD is equal to C plus I, AS is equal to Y is equal to C plus S. उसके बाद चार फॉर्मूलाज ये हैं, APC, APS, MPC, MPS। पांचवा ये है, छठा ये है, दो ये हो गए। C is equal to C bar plus B Y, S is equal to minus C bar plus one minus B Y. ये क्या है? ये कंजम्पशन का फॉर्मूला है। ये क्या है? ये सेविंग का फॉर्मूला है। C bar is autonomous consumption, B is MPC, one minus B is MPS, क्योंकि MPC plus MPS is equal to one. ये सारे फॉर्मूलाज भी मैंने आपको इस चैप्टर के रिवाइज करा दिए। Done sir.
चलो भाई, इसके बाद हमारे पास क्या आता है? इसके बाद हमारे पास आता है कितनी अप्रोच है इक्विलिब्रियम ढूँढने के लिए। तो इक्विलिब्रियम ढूँढने की बच्चों हमारे पास दो अप्रोच होती है, एक को एडीएस अप्रोच बोलते हैं, एक को एसआई अप्रोच बोलते हैं। तो कीनीजियन थ्योरी में कीन्स ने इक्विलिब्रियम के लिए दो अप्रोच बताई हैं, जहाँ पे एडी बराबर एएस हो और जहाँ पे सेविंग बराबर इन्वेस्टमेंट हो। तो बच्चों अगर एडी बराबर एएस होता है तो उसको इक्विलिब्रियम बोलते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट, एग्जाम में आएगा हंड्रेड परसेंट। इन दोनों में से एक ना एक पक्का आएगा, तो बहुत अच्छे तरीके से इस टॉपिक को करके जाना। एडी बराबर एएस, एएस होगा 45 डिग्री, एडी होगा इस तरीके से, जहाँ पे एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे इसको इक्विलिब्रियम हम लोग बोल देते हैं। ये हमारा equilibrium level of income, output, employment, ये हमारा एडी, ठीक है। इधर अगर सेविंग इन्वेस्टमेंट अप्रोच की बात करूँ तो जहाँ पे सेविंग बराबर इन्वेस्टमेंट होगा, सर इन्वेस्टमेंट तो ऐसा होता है, हाँ ये इन्वेस्टमेंट है, ये सेविंग है, तो जहाँ पे भी सेविंग बराबर इन्वेस्टमेंट होगा इसको हम इक्विलिब्रियम बोलेंगे। इनकम, आउटपुट, एम्प्लॉयमेंट, और यहाँ पे हमने लिया है सेविंग्स, ठीक है, परफेक्ट है, सेविंग्स एंड इन्वेस्टमेंट, सही है। तो एडी बराबर एएस से कैसे इक्विलिब्रियम मिलता है, सेविंग बराबर इन्वेस्टमेंट से कैसे इक्विलिब्रियम मिलता है, ये आपको पता होना चाहिए। Done sir. तो ADAS approach, equilibrium is achieved when planned expenditure of the economy is equal to planned availability of goods and services. Savings approach में S is equal to I. Full employment किसको बोलते हैं बच्चों? Full employment, under employment, over full employment. आ जाओ मैं आपको ये भी एक बार दिखा दूँ। फुल एम्प्लॉयमेंट बोलते हैं एक ऐसा सिचुएशन जहाँ पे आपके रिसोर्सेज फुल्ली यूटिलाइज्ड हैं। तो फुल एम्प्लॉयमेंट कहाँ पे किसको बोलते हैं? देखो ये हमारा एएस है, ये हमारा एडी है, इसको हम लोग फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम बोल देंगे। यहाँ पे जितने भी लोग काम करना चाहते थे उनको काम मिल भी रहा है, ठीक है, इसको हम फुल एम्प्लॉयमेंट बोलते हैं। अब बच्चों अगर डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ने लगे, बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा डिमांड होने लगे इकोनॉमी में किसी भी चीज की, तो लोगों को ओवर टाइम करना पड़ेगा। तो डिमांड अगर ज्यादा हो जाती है तो एडी बढ़ के आ जाता है, एडी बढ़ के आएगा तो कर्व ऊपर की तरफ चला जाएगा, ऐसे पुश हो जाएगा, तो ये बन गया एडी वन। तो आपको ये नया इक्विलिब्रियम मिल गया, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? ओवर फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम। इस सिचुएशन में हमें जरूरत से ज्यादा काम करना पड़ेगा, इसको हम ओवर फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम बोलते हैं। वहीं पे अगर डिमांड कम हो जाए, क्योंकि डिमांड कम भी हो सकती है भैया, डिमांड कम होगी तो लोगों को कम काम मिलेगा, कम पैसा मिलेगा, जितनी उनकी एबिलिटी है उससे कम टाइम के लिए काम करेंगे। तो डिमांड अगर नीचे की तरफ आती है तो यहाँ पे आपको इक्विलिब्रियम मिला, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? Under employment equilibrium.
तो अंडर एम्प्लॉयमेंट होगा तो भी आपको इधर ही मूव करना है, फुल एम्प्लॉयमेंट होगा, ओवर फुल एम्प्लॉयमेंट होगा तो भी आपको इधर ही मूव करना है, आना इसी पॉइंट पे है, आना फुल एम्प्लॉयमेंट पे ही है। तो इस चीज का ध्यान रखना, अंडर एम्प्लॉयमेंट से भी फुल की तरफ जाना है, ओवर फुल से भी फुल की तरफ ही आना है, ये आपको बस पता होना चाहिए। यहां पे लिखते हैं C plus I plus delta I और यहां पे लिखते हैं C plus I minus delta I. ठीक है, तो ये तीन प्रकार के इक्विलिब्रियम होते हैं, full employment, under employment, over full employment. I guess आपको सारा का सारा याद आ गया होगा, सही हो गया सर। चलो एडीएस अप्रोच हो गई, फुल एम्प्लॉयमेंट हो गया, अंडर एम्प्लॉयमेंट होगा, ओवर फुल एम्प्लॉयमेंट हो गया। मल्टीप्लायर, सर मल्टीप्लायर क्या होता है? मल्टीप्लायर ये बोलता है बच्चों कि अगर इकोनॉमी में सरकार थोड़ी सी भी इन्वेस्टमेंट करती है, अगर गवर्नमेंट थोड़ी सी भी इन्वेस्टमेंट करती है तो उससे कई गुना इनकम जनरेट होती है, उसको हम मल्टीप्लायर बोलते हैं। सपोज गवर्नमेंट ने इन्वेस्टमेंट करा 100 करोड़ का और 500 करोड़ की उससे इनकम हो गई, तो 5 टाइम्स हमारी किसकी वैल्यू आ गई, मल्टीप्लायर की वैल्यू आ गई। अब ये जो इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर है ये किस एजम्पशन पे बेस्ड है? इसका एजम्पशन यही है कि अगर मेरा खर्चा है तो आपकी इनकम, आपका खर्चा है तो मेरी इनकम, तो पैसा ऐसे घूमता रहता है, घूमता रहता है और कई गुना इनकम हो जाती है एक छोटी सी इन्वेस्टमेंट से। तो ये मल्टीप्लायर का पूरा कॉन्सेप्ट है। It refers to the ratio of change in income to change in investment. अच्छा, एक चीज और ध्यान रखेंगे, इसके दो फॉर्मूलाज हो रहे हैं, one upon one minus MPC और वन अपॉन एमपीएस। ऐसे भी आप के कैलकुलेट कर सकते हो। मिनिमम वैल्यू कितनी होगी एक नंबर के लिए ध्यान रखना, मिनिमम वैल्यू मल्टीप्लायर की 1 होती है, मैक्सिमम वैल्यू इनफाइनाइट होती है, कुछ नहीं पता कहां तक चला जाए। एमपीसी के साथ डायरेक्टली रिलेशन होता है, एमपीएस के साथ इनवर्स रिलेशन होता है। वर्किंग ऑफ मल्टीप्लायर के लिए आपको एक बार पूरा का पूरा टेबल प्रोसेस देखना पड़ेगा, उसके लिए डिटेल्ड वीडियो चेक करके जाना, ठीक है। ये हमारे पास बच्चों इस चैप्टर का रिवीजन हो गया। इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर आता है हमारे पास excess demand, inflationary gap, deficient demand, deflationary gap. सबसे पहले एक्सेस डिमांड किसको बोलते हैं? एक्सेस डिमांड होता है बच्चों जब भी इकोनॉमी में डिमांड ज्यादा हो। ये हमारे पास एएस है, ये हमारे पास एडी है, ये हमारे पास फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम था, इनकम आउटपुट एम्प्लॉयमेंट, ये हमारे पास इक्विलिब्रियम था। तो इकोनॉमी में जब भी डिमांड ज्यादा होगी, सपोज एडी बढ़ के आ रहा है, C plus I plus delta I, तो हमारे पास जब भी इकोनॉमी में डिमांड ज्यादा होगी, सप्लाई तो कांस्टेंट है, तो ऐसी डिमांड को क्या बोला जाता है? Excess demand. तो जब भी एडी ज्यादा हो जाता है हमारे को जितना एक्सपेक्टेड होता है उससे, तो ऐसी सिचुएशन को एक्सेस डिमांड बोला जाता है। अब जब भी डिमांड ज्यादा होगी बच्चों, देखो सप्लाई तो इतनी रख सकता हूं, डिमांड बढ़ के आ रही है इतनी ज्यादा, तो एक गैप आ गया। इस गैप को क्या बोला जाता है? Inflationary gap. Sir inflationary ही क्यों बोलते हैं बच्चों? डिमांड ज्यादा हो रही है ना, कभी भी इकोनॉमी में किसी भी चीज की डिमांड ज्यादा होती चली जाती है तो महंगाई होती है, तो एक गैप जनरेट होता है जिसको हम इन्फ्लेशनरी गैप बोलते हैं। ओके, डन सर, ये कर्व भी अच्छे से याद रखना है। Excess demand refers to a situation when AD is greater than AS corresponding to full employment level. Inflationary gap क्या है? It is the gap by which AD exceeds the AD required to establish full employment equilibrium. अब सर ये डिमांड बढ़ कैसे जाती है, एक्सेस डिमांड के क्या-क्या कारण हो सकते हैं? तो हम बोलेंगे सबसे पहले rise in propensity to consume, कि प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम बहुत तेजी से बढ़ रहा है, लोगों में खर्चा करने की क्षमता बढ़ रही है, तभी तो डिमांड बढ़ रही है। रिडक्शन इन टैक्सेस, गवर्नमेंट ने अगर टैक्स कम कर दिए तो भी डिमांड बढ़ेगी। इंक्रीज इन गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर, सरकार ज्यादा ज्यादा खर्चा कर रही है तो लोगों के पास पैसा पहुंच रहा है, डिमांड बढ़ेगी। इन्वेस्टमेंट बढ़ रही है, अब मल्टीप्लायर में पढ़ के आए हो, इन्वेस्टमेंट बढ़ने से इनकम बढ़ जाती है तो लोग डिमांड करेंगे। इंपोर्ट कम होने लगे, इंपोर्ट कम होगा तो हमारे देश की डिमांड बढ़ेगी। एक्सपोर्ट बढ़ने लगे, बाहर से डिमांड आने लगे। डेफिसिट फाइनेंसिंग, नए नोट छापे, अगर आरबीआई ने नए नोट छापे तो वो भी कहाँ जाएंगे, पब्लिक में जाएंगे, तो पब्लिक तो डिमांड करेगी, सही है। इंपैक्ट क्या होता है बच्चों एक्सेस डिमांड से? इन्फ्लेशन आ जाता है सबसे पहले तो, महंगाई हो जाती है, ठीक है, क्योंकि आउटपुट बढ़ा नहीं पाते, एम्प्लॉयमेंट बढ़ा नहीं पाते, क्योंकि इकोनॉमी फुल एम्प्लॉयमेंट पे चल रही होती है, तो हमें इन्फ्लेशन देखने को मिलता है, ठीक है। डेफिशिएंट डिमांड क्या होता है बच्चों? डेफिशिएंट डिमांड इसका जस्ट अपोजिट होता है। डेफिशिएंट डिमांड में क्या होता है? डेफिशिएंट डिमांड में बच्चों डिमांड कम हो जाएगी। ये एएस है, ये एडी है फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम पे, तो हम तो इतना बना रहे थे, इनकम आउटपुट एम्प्लॉयमेंट हम तो इतना बना रहे थे, अब एडी हो गया कम, एडी हो गया कम, तो एडी कम होने की वजह से फिर से गैप आ जाएगा। इस गैप को क्या बोलेंगे? Deflationary gap. Sir deflationary gap क्यों बोलते हैं इसको बच्चों? डिफ्लेशनरी गैप इसलिए बोलते हैं क्योंकि सामान ज्यादा है, खरीदने वाले कम है, डिमांड ही नहीं है, तो सस्ती होंगी चीजें। जब कोई खरीदने वाला नहीं होता तो सस्ती हो जाती है, इसको बोलते हैं डिफ्लेशनरी गैप, ठीक है। देखो क्या लिखा हुआ है, deficient demand refers to a situation when AD is less than AS, AD कम हो जाए अगर। कौन सा गैप हमें देखने को मिलता है? डिफ्लेशनरी गैप हमें देखने को मिलता है। It is the gap by which actual AD falls short of the AD required to establish full employment equilibrium. बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है बच्चों, inflationary gap deflationary gap paper में पक्का आएगा, मुझे लग रहा है कि कल फंसेगा ही फंसेगा तुम्हें, तो बहुत अच्छे तरीके से इसको तैयार कर लेना। डायग्राम भी मैंने आपको दिखा दिए। Reasons for deficient demand just उल्टा कर दो जो ऊपर रीजंस लिखे थे। लोगों को खर्चा करने की क्षमता कम हो गई, टैक्स बढ़ा दिए सरकार ने, टैक्स बढ़ाए तो लोग डिमांड नहीं करेंगे ना। गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर कम हो गया, इन्वेस्टमेंट कम हो गया, इंपोर्ट बढ़ रहे हैं, एक्सपोर्ट कम हो रहे हैं, इंपोर्ट बढ़ रहे हैं तो पैसा बाहर जा रहा है, तो अपनी तो डिमांड कम होगी, है ना। एक्सपोर्ट कम हो गए तो भी डिमांड कम हो रही है। अब डेफिशिएंट डिमांड का क्या इंपैक्ट आता है? प्राइस गिर जाते हैं, यानी कि डिफ्लेशन हो जाता है, जिससे फॉल होता है आउटपुट में, आउटपुट भी कम होगा और एम्प्लॉयमेंट भी कम होगा। एक्सेस डिमांड कैसे ठीक करा जाए बच्चों? एक्सेस डिमांड को ठीक करने के लिए सर हमारे पास क्या-क्या मेजर्स हैं? तो एक्सेस डिमांड को अगर ठीक करना है तो हम लोग गवर्नमेंट का स्पेंडिंग जो है वो कम कर सकते हैं या टैक्सेस को बढ़ा सकते हैं। ओके, ऐसे ही डेफिशिएंट डिमांड भी ठीक करने के लिए इसका भी मैं आपको चार्ट बना देता हूं पूरा पूरा। देखो, measures to correct excess demand. तो हमारे पास बच्चों एक्सेस डिमांड को कंट्रोल करने के दो मेजर्स हैं, एक है फिस्कल पॉलिसी, एक है monetary policy. Fiscal policy is very important, exam में आ सकती है, this is very very important, most important, ठीक है। तो अच्छे तरीके से इसको देख लेना एक बार। फिस्कल पॉलिसी में क्या क्या आता है? Fiscal policy is the policy of central government. तो इसके अंदर गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर आता है और गवर्नमेंट के टैक्सेस आते हैं, ठीक है। Monetary policy is the policy of RBI. तो आरबीआई में दो तरीके के इंस्ट्रूमेंट्स हैं, क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव। क्वांटिटेटिव में वही bank rate, repo rate, reverse repo rate, open market operations, LRR. इधर आता है margin requirement, moral suasion, selective credit control. ये सारे के सारे बच्चों ऑप्शंस हैं आपके पास। एक्सेस डिमांड अगर कंट्रोल करना है, देखो डिमांड बहुत ज्यादा है, इसका मतलब लोगों के पास पैसा बहुत ज्यादा है, तो पैसे को कम करना है, तो सरकार एक्सपेंडिचर कम करेगी, एक्सपेंडिचर कम करेगी, टैक्सेस को बढ़ाएगी, क्योंकि लोगों के पास पैसा बहुत है तो पैसा खींचना है। बैंक रेट बढ़ा दो ताकि लोन्स महंगे हो जाएं, रेपो रेट बढ़ा दो, रिवर्स रेपो रेट बढ़ा दो, ओपन मार्केट ऑपरेशन में सिक्योरिटीज को सेल करो, एलआरआर में सीआरआर और एसएलआर दोनों को बढ़ा दो, ठीक है। मार्जिन रिक्वायरमेंट्स में मार्जिन को बढ़ा दो, मॉरल सुएशन में हम बोलेंगे कि भैया लोन नहीं देना, जस्ट डिस्करेज लेंडिंग, और सेलेक्टिव क्रेडिट कंट्रोल में हम लेके आएंगे क्रेडिट राशनिंग, हम लेके आएंगे क्रेडिट राशनिंग। तो ये चलता है अगर एक्सेस डिमांड को आपको कंट्रोल करना हो। I guess सारा रिवाइज हो गया होगा। अब अगर सर डेफिशिएंट डिमांड को कंट्रोल करना हो तो येलो से लिख रहा हूं मैं, अगर measures to correct deficient demand आ जाए, डेफिशिएंट डिमांड का मतलब कि इकोनॉमी में पैसा ही नहीं है, लोग डिमांड ही नहीं कर रहे हैं, तो पैसा पहुंचाओ। पैसा पहुंचाने के लिए क्या करें, सरकार अपना एक्सपेंडिचर बढ़ाए, सरकार टैक्सेस को कम करे, बैंक रेट को कम करे, रिवर्स, अ, रेपो रेट को कम करे, रिवर्स रेपो रेट को कम करे, ओपन मार्केट ऑपरेशंस में परचेज करे सिक्योरिटीज, परचेज करेगा तो पैसा पहुंचेगा, एलआरआर को कम करे ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पैसा पहुंचे, मार्जिन को कम करना है, डिस्करेज की जगह एनकरेज करना पड़ेगा लेंडिंग, लोन बांटना पड़ेगा, और क्रेडिट राशनिंग को विड्रॉ करना पड़ेगा, इस स्कीम को खत्म कर दो, विड्रॉ क्रेडिट राशनिंग, खुलेआम पैसा बांटो। ये डेफिशिएंट डिमांड में चलता है। तो देखो बच्चों, ये चार्ट अगर तुम्हारे पास हो ना तो तुम्हें पूरा रिवीजन इससे हो जाएगा, फिस्कल पॉलिसी का भी और मॉनेटरी पॉलिसी का भी, एक्सेस डिमांड कैसे कंट्रोल करना है और डेफिशिएंट डिमांड कैसे कंट्रोल करना है।
अब चलते हैं बच्चों हमारा नेक्स्ट चैप्टर जो कि है गवर्नमेंट बजट। चलो सर, गवर्नमेंट बजट क्या चीज है, गवर्नमेंट बजट क्या होता है? गवर्नमेंट बजट बच्चों एक सरकार का एनुअल स्टेटमेंट है जिसके अंदर सरकार आपको लिख के देती है कि आने वाले साल में हम लोग इतना पैसा कमाने वाले हैं लगभग और इतना हम लगभग खर्चा करने वाले हैं। तो एक एनुअल स्टेटमेंट है showing item wise estimates of receipts and expenditures during a fiscal year, जो फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च का होता है। गवर्नमेंट बजट के क्या क्या ऑब्जेक्टिव्स होते हैं? सबसे पहले एलोकेशन करना रिसोर्सेज का, ताकि जो रिसोर्सेज हैं हमारे पास गवर्नमेंट ये कोशिश करती है कि उसका पैसा बहुत अच्छे तरीके से यूटिलाइज हो, जिसके पास ज़्यादा है उससे पैसे लिया जाए और जिसके पास कम है उसको दिया जाए। तो यहाँ पे गवर्नमेंट के पास दो चीज़ें दिमाग में होती हैं, सोशल वेलफेयर भी हो जाए और रेवेन्यू भी जनरेट हो जाए। तो सरकार इसमें क्या करती है, जैसे अल्कोहल पे, सिगरेट्स पे टैक्सेस लगा दिए, तो दोनों काम हो गए सरकार के, रेवेन्यू भी जनरेट हो गया और वेलफेयर भी हो गया, क्योंकि टैक्सेस लगा दिए तो गवर्नमेंट बोल रही है कि भाई हम इसको महंगा कर रहे हैं, हम नहीं चाहते जनता खरीदे, वहीं कमा भी रही है, तो रीएलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज हो रहा है। इनकम इनइक्वालिटीज कम करने की कोशिश करी जाती है, रिच पे टैक्सेस लगाओ, पुअर को सब्सिडीज दे दो। इकोनॉमिक स्टेबिलिटी की कोशिश करी जाती है कि भैया एक ऐसा बजट बनाना है कि इन्फ्लेशन अगर चल रहा है तो वो कंट्रोल हो जाए, डिफ्लेशन अगर चल रहा है तो वो कंट्रोल हो जाए। तो आपको पता होना चाहिए कि इन्फ्लेशन के टाइम पे कौन सा बजट बनता है, सरप्लस या डेफिसिट, या डिफ्लेशन के टाइम पे कौन सा बजट बनता है, सरप्लस या डेफिसिट। ओके, पब्लिक एंटरप्राइजेस को मैनेज करना है, गवर्नमेंट की अपनी कंपनीज भी तो हैं, तो बजट में उनका भी हिसाब किताब लिखा जाता है। इकोनॉमिक ग्रोथ पे फोकस करना है, बजट ऐसा बनाना है कि इकोनॉमी ग्रो करे, और रीजनल डिस्पैरिटीज पे भी फोकस करना है कि रीजन में जो डेवलपमेंट हो हर रीजन में बराबर हो, ऐसा ना हो कि एक रीजन ज्यादा डेवलप हो रहा है एक कम। बजट में यह भी ध्यान रखना है कि एम्प्लॉयमेंट जनरेशन स्कीम्स भी इसके अंदर डाली जाए। इसके बाद बच्चों बजट में दो चीजें होती हैं मेनली, रिसिप्ट्स और एक्सपेंडिचर्स। अब देखो मैं तुम लोग को इसमें भी बता देता हूँ कि क्या-क्या चीजें आपको ध्यान रखनी है। अगर मैं बजट की बात करूं बच्चों, तो बजट में आपके पास रिसिप्ट्स होती हैं और एक्सपेंडिचर होता है। अब एक्सपेंडिचर का एक नियम है कि सर या तो एसेट बढ़ रहा होगा या लाइबिलिटी कम हो रही होगी। रिसिप्ट्स में या तो एसेट कम हो रहा होगा या लाइबिलिटी बढ़ रही होगी। भाई या तो तुम एसेट बेच रहे होगे कोई ना कोई, या लोन वोन ले रहे होंगे तो ही रिसिप्ट होगी। खर्चा कब होगा, या तो कोई एसेट खरीद रहे होगे या कोई लाइबिलिटी चुका रहे होगे। तो अब हमारे पास रिसिप्ट्स दो तरीके की होती हैं, रेवेन्यू रिसिप्ट्स, कैपिटल रिसिप्ट्स। ऐसे ही एक्सपेंडिचर भी दो तरीके के होते हैं, revenue expenditure, capital expenditure. Revenue के साथ बच्चों हमेशा नीदर नॉर लगेगा, कैपिटल के साथ हमेशा ईदर और लगेगा। रेवेन्यू के साथ नीदर नॉर, कैपिटल के साथ ईदर और, उसके बाद बेसिक्स लगा देना, ठीक है। Revenue receipts neither create any liability nor reduce any asset of the government. Capital receipt either create any liability और reduce any asset of the government. Capital expenditure, uh, capital expenditure either create any asset or reduce any liability of the government. Revenue expenditure neither create any asset nor reduce any liability of the government. Sir examples बता दो फटाफट से। देखो रेवेन्यू रिसिप्ट कौन-कौन सी होंगी? सरकार के लिए जितने भी टैक्सेस आए, सरकार के लिए कोई फीस आई, फाइन्स आई, पेनल्टीज आई, देखो सरकार इतना सारा ये सब रिसिप्ट्स हैं, है ना, लेकिन ना तो कोई लाइबिलिटी बढ़ रही ना ही कोई एसेट कम हो रहा, तो ये सारी की सारी रेवेन्यू रिसिप्ट्स में आ जाती हैं। कैपिटल रिसिप्ट कौन सी होती है सरकार के लिए? बोरोइंग, अगर लोन लिया लाइबिलिटी बढ़ गई, देखो डिसइन्वेस्टमेंट, अपने शेयर्स बेच दिए, डिसइन्वेस्टमेंट में एसेट कम हो गया, है ना, तो इस तरीके की कैपिटल रिसिप्ट्स हो जाती हैं। एक्सपेंडिचर्स की अगर हम बात करते हैं, सपोज गवर्नमेंट ने सैलरी दी गवर्नमेंट एम्प्लॉइज की, सैलरी दी, मेंटेनेंस पे खर्चा किया गवर्नमेंट ऑफिसेस के, तो ना तो एसेट बढ़ा ना ही लाइबिलिटी कम हुई, ठीक है। वहीं अगर सरकार ने कोई एसेट खरीदा, एसेट परचेज कर लिया, तो वो कैपिटल एक्सपेंडिचर में चल जाएगा क्योंकि एसेट बन रहा है, सही है। तो इस तरीके के एग्जाम्पल्स बच्चों हम लिख सकते हैं। चार्ट आपको बहुत हेल्प करेगा रिवाइज करने में, रेवेन्यू रिसिप्ट्स और कैपिटल रिसिप्ट्स, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स और कैपिटल एक्सपेंडिचर्स। एक बात और याद रखना, रेवेन्यू आइटम हमेशा रेकरिंग होंगी, यानी रोज रोज बार बार होने वाली होगी। कैपिटल एक्सपेंडिचर्स नॉन रेकरिंग होंगे, एक्सपेंडिचर्स भी और रिसिप्ट्स भी, इनका नेचर ही नॉन रेकरिंग है। तो ये एक बेसिक चार्ट है जो आपको बजट के सारे के सारे कंपोनेंट्स रिवाइज करने में हेल्प करता है। चलो भाई देखो क्या दिया हुआ है अब यहाँ पे। सबसे पहले हमारे पास दिया हुआ है sir revenue receipts. Revenue receipts कौन से रिसिप्ट्स होंगी मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। Which neither create any liability, ना तो लाइबिलिटी बनेगी ना ही एसेट को कम करेंगे। इसके अंदर मेनली टैक्स रेवेन्यू होता है और नॉन टैक्स रेवेन्यू होता है। टैक्स में क्या क्या होता है, गवर्नमेंट ने जितना भी पैसा कमाया है टैक्सेस से, दो तरीके के टैक्सेस हैं बच्चों, direct taxes, indirect taxes. Direct taxes कौन से हैं हमारे पास, जो कि इनकम और प्रॉपर्टी पे लगेगा। इनडायरेक्ट टैक्सेस कौन से हैं, जो कि गुड्स और सर्विसेज पे लगेगा। डायरेक्ट टैक्सेस में इनकम टैक्स, वेल्थ टैक्स लेता हूं। इनडायरेक्ट टैक्सेस में बच्चों जीएसटी लेते हैं हम लोग। Direct taxes progressive in nature होते हैं, यानी इनकम बढ़ती रहती है और ये भी बढ़ते रहते हैं। इनडायरेक्ट टैक्सेस प्रोपोर्शनल होते हैं। Direct taxes limited number of लोगों तक पहुंचते हैं क्योंकि गवर्नमेंट ने एग्जेम्पशंस दिए हुए हैं। इनडायरेक्ट टैक्सेस का कवरेज बहुत बड़ा है, सब तक पहुंच जाते हैं, तो वाइड कवरेज उनका है। नॉन टैक्स रेवेन्यू में बच्चों सरकार के पास जो रिसिप्ट्स आती हैं, यानी गवर्नमेंट पैसा कमा रहा है, रेवेन्यू रिसिप्ट है, लेकिन टैक्स नहीं है, उसमें क्या क्या आ जाता है, इंटरेस्ट कमा लिया, प्रॉफिट कमा लिया, डिविडेंड कमा लिया, फीस ले ली, दुनिया भर की फीस गवर्नमेंट चार्ज करती है हर जगह के लिए, फाइन्स हो गई, पेनल्टीज हो गई। इसके अंदर बच्चों एक आइटम आती है एस्चीट।
एस्चीट क्या होता है? जिसका कोई नहीं होता, जिसका कोई नहीं है उसकी प्रॉपर्टी उसके जाने के बाद किसकी? सरकार की। तो वो भी गवर्नमेंट के लिए एक रिसिप्ट है, लेकिन वो नॉन टैक्स रेवेन्यू में आ जाता है, ठीक है। एस्चीट हो गया, उसके बाद आपके पास इसमें फॉरफीचर्स आ जाता है। फॉरफीचर होता है कि अगर आप कोर्ट के ऑर्डर नहीं मान रहे हो तो कोर्ट आपके ऊपर जो पेनल्टी लगाएगा वो फॉरफीचर में आ जाएगा, ठीक है जी। ऐसे ही कैपिटल रिसिप्ट्स होंगी बच्चों। फिर कैपिटल रिसिप्ट्स कौन सी होंगी? कैपिटल रिसिप्ट्स वो रिसिप्ट्स हैं which either create a liability, या तो लाइबिलिटी बनाएगी जैसे बोरोइंग्स हो गया, या फिर आपका एसेट कम कर देगी जैसे डिसइन्वेस्टमेंट हो गया। तो बोरोइंग्स और डिसइन्वेस्टमेंट मैंने आपको बता ही दिया। इसके अंदर क्या क्या सोर्सेज हैं? बोरोइंग्स आ गया, लाइबिलिटी बढ़ती है, रिकवरी ऑफ लोन हो गया, एसेट कम हो जाता है, अदर रिसिप्ट्स आ जाती हैं जैसे डिसइन्वेस्टमेंट और स्मॉल सेविंग्स। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कौन सा है अब? फिर से रेवेन्यू के साथ neither nor, neither create any asset, कोई एसेट नहीं बनेगा, nor reduce any liability of the government, ठीक है। इसके एग्जांपल्स क्या हो जाएंगे? Payment of salaries, payment of wages, payment of repair maintenance जो सरकार कर रही है अपने ऑफिसर्स का, वो सब इसमें आ जाता है। कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या है? या तो एसेट बनेगा जैसे construction of a school, construction of a hospital, कोई बिल्डिंग, या फिर लाइबिलिटी का कम होना जैसे रीपेमेंट ऑफ लोन, ये गवर्नमेंट के लिए कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है। अब बच्चों हमारे पास बजट तीन तरीके के होते हैं। सर कौन कौन से तीन तरीके के बजट होते हैं? बैलेंस्ड बजट। बैलेंस्ड बजट कौन सा बजट होता है? जहां पे सरकार का जितना भी एक्सपेंडिचर है वो किसके बराबर हो जाए? रिसिप्ट्स के बराबर हो जाए, इसको हम बैलेंस्ड बजट बोलते हैं। सरप्लस बजट क्या होता है? जहां पे गवर्नमेंट की रिसिप्ट ज्यादा है और एक्सपेंडिचर कम है, खर्चा सरकार कम करेगी। तो ये बजट कब बनता है? ये बजट बनता है बेसिकली जब बहुत ज्यादा महंगाई चल रही हो, इन्फ्लेशन चल रहा हो, ठीक है। तो इन्फ्लेशन के टाइम पे ध्यान रखना है कि गवर्नमेंट कौन सा बजट बनाती है, सरप्लस बजट बनाती है। ओके, डेफिसिट बजट क्या होता है? डेफिसिट होता है जब सरकार का खर्चा ज्यादा है और रिसिप्ट्स कम है। ये कब बनाती है? डिफ्लेशन जब चल रहा हो, जब महंगा आ, सब सस्ता है, लोगों के पास पैसा ही नहीं है, तो गवर्नमेंट खर्चा करती है, तो डिफ्लेशन में डेफिसिट बजट चलता है। तो जब भी एक्सपेंडिचर बराबर रिसिप्ट हो तो बैलेंस बजट, रिसिप्ट ज्यादा एक्सपेंडिचर कम तो सरप्लस बजट। ध्यान रखना इन्फ्लेशन के टाइम पे सरप्लस बजट बनता है, क्योंकि ऑलरेडी महंगाई है, लोगों के पास बहुत पैसा है, तो अब और पैसा नहीं देना, तो खर्चा कम करना है, ठीक है। और डेफिसिट बजट कब बनता है? डिफ्लेशन के टाइम में। फिर बच्चों तीन प्रकार के डेफिसिट्स हो जाते हैं। डेफिसिट्स का मतलब तीन प्रकार के, ये जो ये हमने डेफिसिट देखा ना अभी, खर्चा ज्यादा, तो तीन प्रकार के डिवाइडेड है ये। रेवेन्यू डेफिसिट, अगर आपका रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ज्यादा हो किससे? रेवेन्यू रिसिप्ट से, तो इसको रेवेन्यू डेफिसिट बोलते हैं। फिस्कल डेफिसिट, फिस्कल डेफिसिट किसको बोलते हैं बच्चों? अगर आपका टोटल एक्सपेंडिचर ज्यादा हो टोटल रिसिप्ट से, किसको छोड़ के? एक्सक्लूडिंग बोरोइंग्स। इसका मतलब आपको बोरोइंग्स कंसिडर नहीं करनी इसके अंदर। और प्राइमरी डेफिसिट क्या होता है? प्राइमरी होता है फिस्कल डेफिसिट minus interest. Primary deficit का फॉर्मूला होता है बच्चों फिस्कल डेफिसिट माइनस इंटरेस्ट। बस ध्यान रखना फिस्कल डेफिसिट इस साल का और इंटरेस्ट पिछले साल का। ये सारा का सारा पार्ट हम लोग बच्चों गवर्नमेंट बजट में पढ़ते हैं। I hope आपको क्विकली सारा का सारा रिवीजन हो गया होगा। अब हमारे पास एक छोटा सा चैप्टर और है, foreign exchange rate. Foreign exchange क्या होता है? हमारी डोमेस्टिक करेंसी से अदर जितनी भी करेंसी सर्कुलेशन में है वो सारी फॉरेन एक्सचेंज है हमारे लिए। फॉरेन एक्सचेंज रेट क्या है, किस रेट पे हम अपनी करेंसी को चेंज करेंगे किसी और करेंसी से, उसको फॉरेन एक्सचेंज रेट बोल देते हैं। करेंसी डेप्रिसिएशन एप्रिसिएशन बच्चों, अगर हमारी डोमेस्टिक करेंसी की वैल्यू कम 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 होती जा रही है तो हम बोलेंगे करेंसी डेप्रिशिएट हो रहा है। हमारी करेंसी की वैल्यू बढ़ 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 बढ़ती जा रही है तो हम बोलेंगे हमारी करेंसी एप्रिशिएट हो रही है। तो डेप्रिसिएशन एप्रिसिएशन समझ गए। उसके बाद हमारे पास आ जाते हैं बच्चों एक्सचेंज रेट सिस्टम। सबसे पहले आता है fix exchange rate system. Fix exchange rate system होता है जिसके अंदर सरकार अपने हिसाब से एक्सचेंज रेट को फिक्स कर देती है, in which the exchange rate is fixed by the government. तो अगर गवर्नमेंट एक्सचेंज रेट को नीचे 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 लेके जा रही है, यानी कि गवर्नमेंट अपनी डोमेस्टिक करेंसी को नीचे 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 लेके जा रही है, तो अगर गवर्नमेंट अपनी ही करेंसी को नीचे लेके जा रही है खुद से, तो इसको डीवैल्यूएशन बोलते हैं। और अगर गवर्नमेंट अपनी करेंसी को ऊपर लेके आ रही है, महँगा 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 कर रही है, तो इसको रीवैल्यूएशन बोलते हैं। तो अगर सरकार खुद कर रही है, ये सिर्फ फिक्स एक्सचेंज रेट में चलता है बच्चों, तो फिक्स एक्सचेंज रेट में अगर वैल्यू आप कम कर रहे हो तो डीवैल्यूएशन, आप बढ़ा रहे हो तो रीवैल्यूएशन। सर हम कम क्यों करेंगे अपनी वैल्यू, कौन चाहेगा अपनी वैल्यू खुद कम करना? बच्चों अगर आपको एक्सपोर्ट की जरूरत है, आपको बहुत ज्यादा फॉरेन एक्सचेंज की जरूरत है, तो आप सस्ता करते हो ना सामान, सिमिलरली अपनी करेंसी सस्ती कर देते हैं। Okay, flexible exchange rate system आता है बेटा इसके बाद। अब देखो फिक्स में तो गवर्नमेंट फिक्स करती है एक्सचेंज रेट, फ्लेक्सिबल होता है जब एक्सचेंज रेट कैसे डिफाइन होता है, मार्केट फोर्सेस से। इसका मतलब ये डिमांड है, ये सप्लाई है, जहां पे इंटरसेक्ट करेंगे, इसके सामने जो रेट होगा वो हमारा एक्सचेंज रेट होगा। अब डिमांड सप्लाई तो ऊपर नीचे ऊपर नीचे होती रहती है, तो क्या होगा, flexible exchange rate system refers to a system in which the rate of exchange is determined by market forces of demand and supply. इसके बाद तीसरा बच्चों ध्यान रखना, फ्लेक्सिबल का दूसरा नाम फ्लोटिंग भी होता है। तीसरा होता है manage floating exchange rate system. Manage floating क्या है बच्चों, मैनेज फ्लोटिंग के अंदर एक्सचेंज रेट तो डिटरमाइन होगा मार्केट फोर्सेस से ही, लेकिन सेंट्रल बैंक आरबीआई की मदद से बीच में इंटरवीन करेगी, बहुत ज्यादा इसको ऊपर नहीं जाने देगी, बहुत ज्यादा इसको नीचे नहीं जाने देगी अपने टारगेट वैल्यू से, ठीक है। तो it refers to a system in which foreign exchange rate is determined by market forces and central bank is a key participant to stabilise the value of currency, ठीक है। इसके बाद बच्चों कुछ क्वेश्चंस आ जाते हैं छोटे-छोटे। अच्छा, इसको डर्टी फ्लोटिंग भी बोलते हैं, याद रखना। रीजंस क्या है डिमांड के, फॉरेन एक्सचेंज का डिमांड कब कब होता है? तो देखो अगर आपको कुछ भी इंपोर्ट करना है तो आप डिमांड करोगे, आपको बाहर घूमने जाना है तो आप डिमांड करोगे, आपको पैसा बाहर भेजना है तो आप डिमांड करोगे, एसेट खरीदना है आपको बाहर तो आप डिमांड करोगे, स्पेकुलेट करने के लिए सस्ते में खरीद के महंगे में बेचने के लिए डिमांड करते हो।
और कोई इंटरनेशनल लोन चुकाने हैं तो। सप्लाई या इनफ्लो कहाँ से आता है फॉरेन एक्सचेंज, कब आ सकता है बाहर से? अगर आप एक्सपोर्ट करते हो गुड्स को, अगर आप एक्सपोर्ट करते हो सर्विसेज को, बाहर से इन्वेस्टमेंट आ जाए, बाहर से कुछ गिफ्ट्स आ जाए, बाहर वाले स्पेकुलेशन करने के लिए खरीदें, लोन मिले आपको रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से, तो ये सब रीजंस होते हैं सप्लाई के, ठीक है। उसके बाद आता है बच्चों equilibrium exchange rate. Equilibrium exchange rate कहाँ से आएगा? जब डिमांड और सप्लाई एक दूसरे के बराबर होगा। इसके बाद सर फॉरेन एक्सचेंज मार्केट क्या होता है, बस और आपको पता होना चाहिए, एक ऐसा मार्केट जहां पे फॉरेन एक्सचेंज की सेल परचेज होती है उसको फॉरेन एक्सचेंज मार्केट बोलते हैं। ओके, दो प्रकार की मार्केट्स होती हैं बच्चों। स्पॉट मार्केट जहां पे आज की ट्रांजैक्शन आज के ही रेट पे होती है, इसको स्पॉट मार्केट बोलते हैं। देखो स्पॉट ऑन द स्पॉट, आज का रेट आज ही ट्रांजैक्शन। फॉरवर्ड मार्केट होती है जहां पे ट्रांजैक्शन फ्यूचर में होगी लेकिन रेट आज का होगा, ठीक है, इसको फॉरवर्ड मार्केट बोलते हैं। बस ये आपको नॉर्मली पता होना चाहिए। लास्ट चैप्टर आता है बच्चों हमारे पास बैलेंस ऑफ पेमेंट। सर क्या है बीओपी? बीओपी बच्चों एक अकाउंटिंग स्टेटमेंट है जिसके अंदर सारा का सारा रिकॉर्ड लिखा जाता है इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस का, किसके बीच में, रेजिडेंट्स ऑफ द कंट्री के बीच में और रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के बीच में। एक तरीके से जितना भी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का हिसाब किताब है बीओपी में लिखा जाता है, ठीक है। बीओपी में बच्चों इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस में चार चीजें आती हैं, गुड्स यानी कि विजिबल आइटम्स, इसको हम बैलेंस ऑफ ट्रेड भी बोलते हैं, सर्विसेज यानी कि इनविजिबल आइटम्स, यूनिलेटरल ट्रांसफर्स यानी कि वन साइडेड ट्रांसफर्स, और चौथा आता है कैपिटल ट्रांसफर्स जिसके अंदर हम लोग mainly borrowings and lendings, investments to and from abroad और change in foreign exchange reserves ले लेते हैं। सर बीओटी किसको बोलते हैं? बीओटी मैंने आपको ऊपर ही बताया, जो हम गुड्स की बात करते हैं, सिर्फ और सिर्फ गुड्स। तो BOT is the difference between export and import of goods. Current account में क्या क्या आ जाता है सर? तो करंट अकाउंट में हमारे पास तीन चीजें आएंगी, शुरू की तीन, ये शुरू की तीन बच्चों करंट अकाउंट में आती है। तो बीओपी के दो पार्ट्स हैं, current account, capital account. Current account में शुरू की तीन चीजें, कैपिटल अकाउंट में आखिरी वाली एक। Current account record all the transactions relating to export and import, goods का, सर्विसेज का, यूनिलेटरल ट्रांसफर्स का, during a given period of time. Current में क्या क्या आ जाएगा? Export and import of goods, export and import of services, unilateral transfers to and from abroad, income receipts and payments to and from abroad. छोटा मोटा कोई rent received, commission received, profit received, ये इसमें आ जाता है। एक बात और ध्यान रखना बच्चों, डेबिट साइड नेगेटिव साइड होती है, क्रेडिट साइड पॉजिटिव साइड होती है बीओपी अकाउंट की। डबल एंट्री सिस्टम ये फॉलो करता है। कैपिटल अकाउंट में क्या आएगा? वो सारी ट्रांजैक्शंस जो आपके चेंज लेके आएगी एसेट्स या लाइबिलिटीज में। Okay, mainly borrowings and lendings to and from abroad. Borrow करा अगर आपने तो प्लस में आएगा, लेंड करा आपने तो माइनस में आएगा क्योंकि पैसा जाएगा आपके पास से। इन्वेस्टमेंट अगर आपने करी टू तो माइनस में आएगा, बाहर से आई तो प्लस में आएगा। ये कैपिटल अकाउंट में लिखा जा रहा है बच्चों। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स में बच्चों अगर एडिशन हुआ फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स में अगर एडिशन हुआ तो माइनस में आएगा, विड्रॉल हुआ रिजर्व्स में से तो प्लस में आ जाएगा, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना। उसके बाद हमारे पास आता है ऑटोनॉमस आइटम्स और अकोमोडेटिंग आइटम्स। ऑटोनॉमस कौन सी होती हैं? वो सारी ट्रांजैक्शंस जो प्रॉफिट के लिए करी जाती हैं उनको हम ऑटोनॉमस और अबव द लाइन बोलते हैं। अकोमोडेटिंग होती है मेनली जो कवर करने के लिए सरप्लस या डेफिसिट को, क्योंकि बीओपी हमेशा बैलेंस रखा जाता है अकाउंटिंग सेंस में। तो अगर ऊपर कोई भी पॉजिटिव है तो उसको नीचे एब्जॉर्ब कर लिया जाएगा, ऊपर नेगेटिव है तो उसको पूरा कर दिया जाएगा। तो इनको हम अकोमोडेटिंग ट्रांजेक्शन्स बोलते हैं, इसको बिलो द लाइन भी बोला जाता है। तो ऑटोनॉमस हो गया, अकोमोडेटिंग हो गया। डेफिसिट कब होता है बीओपी में? जब आपका इनफ्लो कम है, आउटफ्लो ज्यादा है। सरप्लस कब होता है? जब इनफ्लो ज्यादा है और आउटफ्लो कम है। ये होता है बच्चों कुछ और नाम बैलेंस ऑफ ट्रेड के, trade balance, balance of visible trade, ये कुछ छोटे-छोटे नाम हैं। इसी के साथ लेडीज एंड जेंटलमैन हमने पूरा का पूरा मैक्रो रिवीजन करा। आई होप आपको सारे के सारे कॉन्सेप्ट रिवाइज आ गए हो गए होंगे। ये रैपिड रिवीजन, क्विक रिवीजन आपको बहुत हेल्प करता है सारा का सारा एक बार गो थ्रू करने में, क्योंकि बहुत जल्दी हो जाता है। एग्जाम से पहले भी अगर तुम एग्जाम वाले दिन सुबह इसको टू एक्स पे देखोगे तो 30-35 मिनट में तुम्हारा पूरा रिवीजन दोबारा से हो जाएगा। अब इसके अंदर अगर कोई ऐसा पॉइंट है जो आपको लगा कि यार सर आज हमारा वीक है, अभी हमें याद नहीं आ रहा था, या कुछ छुट रहा है, या फिर ये तो मैंने याद ही नहीं किया, अच्छा हुआ मैंने रिविजन देख लिया, तो अब तुम्हें जो टाइम मिलेगा ना 12 से 4 के बीच में, 12 से 5 के बीच में, उसमें बैठ के पूरा का पूरा अपना तैयार कर लेना वो टॉपिक, कुछ भी छोड़ना मत, ठीक है। ये रिवीजन तुम अच्छे से कर लो, एक बार बुक में से टॉपिक्स मार्क कर लो। मैं ठीक 12 बजे तुम्हें मैक्रो इकोनॉमिक्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बता रहा हूं, वो भी तैयार कर लेने हैं, और आज मैक्रो में खूब मेहनत करेंगे, ठीक है। तो all the very best everyone, thank you so much for joining in. I am gonna see you all super soon. Till then see ya, take care, bye bye.